और यहाँ पे मतलब मैंने देखा है भयंकर गलतियां करते हो तुम लोग कि तुम इस रिएजेंट को ना याद करने में गड़बड़ कर देते हो। अगर क्वेश्चन ऐसा आता है तो जनरली वो हमसे पूछता है मेजर प्रोडक्ट। कई बार, अ, जेई में जब क्वेश्चंस आते हैं उस केस में तो मल्टीपल सारे बनाने को पूछता है, पर neet में जब क्वेश्चंस आता है तो उस केस में वो मेजर प्रोडक्ट पूछता है। ऑलराइट, सो हेलो एवरीवन, क्या हालचाल भी आप सब लोगों के। This is your Nikhil sir और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे aldehyde and ketones का one shot discussion via mind maps. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अमेजिंग होंगे। एंड इससे पहले एक आपका अल्कोहल्स, ईथर, फिनॉल्स का वन शॉट आपने देख लिया होगा, क्योंकि उसके ना रिएक्शंस बहुत आने वाले यूज, ठीक है। मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप लोगों ने कहीं ना कहीं हाइड्रोकार्बन्स का एज वेल एज हेलोएल्केन्स, हेलोरेन्स उसके भी वन शॉट्स देख लिए होंगे, तभी उनके कुछ रिएक्शंस आज हम लोग यूज करने वाले हैं। तो चलिए सिलसिला स्टार्ट करते हैं। चैप्टर आपका aldehyde and ketones है, बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत वैरायटी ऑफ रिएक्शंस इसके अंदर आते हैं। तो let's start them one by one. तो चलो ही पहले बात तो करते हैं aldehydes होता क्या है। तो भाई सीधी सी बात है, आपके पास इतना बेसिक आइडिया तो सबको होना चाहिए कि ये जो होता है ना भैया, ये आपका कहलाया जाता है aldehyde. This is your aldehyde. जहां पे आपके पास ये जो कंपाउंड है, ये देखना भैया, ये जो है ना ये मामला, इसको बोलते हैं कार्बोनिल। ये कार्बोनिल ग्रुप है। कार्बोनिल ग्रुप के साथ अगर आपके पास एक हाइड्रोजन लगा है तो ये aldehyde होता है। वहीं पे अगर मैं बात करता हूं इसी कार्बोनिल के साथ अगर कोई डायरेक्टली अटैच हाइड्रोजन ना हो, उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे अपन ketone. तो कार्बोनिल के साथ अगर हाइड्रोजन दिख रहा है तो अपन बोलेंगे कि हमारे पास, मतलब दूसरे साइड are group है, कोई एलिफैटिक एरोमेटिक कुछ भी हो सकता है, बट अगर एक साइड पे हाइड्रोजन दिख जाए aldehyde, अदरवाइज ketone. तो ये हमारे aldehyde और ketones होते हैं, हमें इन्हीं का डिस्कशन करना है। तो बात करते हैं सबसे पहले MOP, that is method of preparation. तो क्या-क्या मेथड से हम इनको प्रिपेयर कर सकते हैं, इसको मैं तीन पार्ट्स में कवर करवाऊंगा। पहले हम लोग देखेंगे कॉमन मेथड्स कि aldehyde और ketones को एक ही तरीके से बना दे, फिर हम लोग देखेंगे aldehyde वाले मेथड्स, फिर हम लोग देखेंगे ketone वाले मेथड्स। तो तीन पार्ट में इसको कवर करते हैं। सबसे पहले करते हैं common methods, that is MOP of aldehyde and ketones, जिससे आप क्या कर सकते हो, जिससे आप aldehyde और ketones दोनों को एक साथ जनरेट कर सकते हो। ये वो वाले मेथड्स हैं, ठीक है। क्या क्या पढ़ने वाले हैं, मैं ना इस तरह से फ्लो चार्ट्स लेके आया हूं, आप ये नोट्स आराम से बना सकते हो लेक्चर के बाद। फ्लो चार्ट आप देख सकते हो, हर एक को फ्लो चार्ट में क्या होगा, आपको रिमाइंड करने में जब आप दोबारा रिवीजन करोगे ना तो आपके लिए आसान हो जाएगा, आपको याद रहेगा कौन से में क्या रिएक्शन पड़ा था। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स पढ़ेंगे हम लोग, डिहाइड्रोजनेशन ऑफ अल्कोहल्स देखेंगे, then we are going to see your hydrocarbons. ये हमारे पास है। हाइड्रोकार्बन्स के अंदर दो मेथड है, ओजोनोलिसिस एंड कुचरोव्स रिएक्शन। ओजोनोलिसिस में हम लोग अभी देखेंगे रिडक्टिव। तो पहले काम करते हैं, स्टार्ट करते हैं ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स। वैसे मैं तुम्हें बताऊं ये ऑलरेडी आपका हो चुका है, ऑलरेडी डन। ये एक बार हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, कौन से वाले में, पिछले चैप्टर में पढ़ा है मैंने, ठीक है, पूरा डिटेल देख लो, स्लाइड भी वही की वही है, तो अगर आप चाहते हो इसको और अच्छे से वहां पढ़ सकते हो, बट चलो एक क्विक रिमाइंडर आपको देते हैं। आपके पास अगर जिंदगी में वन डिग्री अल्कोहल होता है तो उसके अंदर माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डालते हो तो ये आपको aldehyde बना के देगा, तो आपको क्या मिलेगा इस केस में, aldehyde. और अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है तो वन डिग्री अल्कोहल आपको क्या देता है, आपको ये देगा कार्बोक्सिलिक एसिड। ये चीज हम लोग कवर कर चुके हैं इससे पहले पिछले वाले लेक्चर में, तो प्लीज उसको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। अगर आपके पास टू डिग्री अल्कोहल है, जब भी आप इसके अंदर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दो, चाहे स्ट्रांग हो चाहे वीक हो, ये आपको हमेशा क्या देगा, ये आपको हमेशा देगा भैया ketone. तो you are going to get your ketone. इस केस में आपको हमेशा ketone मिलेगा। और अगर आपके पास थ्री डिग्री अल्कोहल है और आप उसके अंदर स्ट्रॉन्ग दो या माइल्ड दो, उस केस में हम लोग बोलते हैं हमारा कोई भी रिएक्शन नहीं होता। तो अब बात ये आ जाती है कि सर स्ट्रॉन्ग कौन सा है, माइल्ड कौन सा है, ये बता दो एक बार। तो उसकी एक लिस्ट बनाई हुई है मैंने यहाँ पे। पहले देखते हैं हम लोग स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर आपके पास पोटेशियम परमैंगनेट है, जनरली एसिडिफाइड कंडीशंस में होता है, it is a strong agent. अगर हमारे पास डाइक्रोमेट है, ये भी जनरली एसिडिक कंडीशंस में मिलता है आपको, इसको भी अपन स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मानेंगे। या फिर हमें C R O three plus water लिख देता है, yes, chromic oxide plus water, या फिर वो इसको ऐड करके सीधा लिख देगा H two C R O four, या फिर वो ऐसे भी लिख सकता है सी आर ओ थ्री के साथ H two S O four. In any case ये सबको ना कई बार जोन्स रिएजेंट बोल देते हैं कि यार जोन रिएजेंट डाल दिया, ठीक है, कुछ भी लिखा हो इसमें से, ये सबके सब आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स माने जाएंगे। इसके अलावा एक और ऐड करेंगे, that is concentrated nitric acid. मतलब इन चार में कोई भी दिख जाए, ये जिंदगी भर याद रखना, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स आपके होंगे, ठीक है। तो ये कौन से वाले हैं, ये aldehyde अल्कोहल को सीधा एसिड बनाते हैं, ketone को सीधा, मतलब टू डिग्री अल्कोहल को सीधा ketone बनाते हैं, थ्री डिग्री के साथ ये कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया पीसीसी, जिसको हम लोग प्यार से पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट बोलते हैं। एक होता है PDC, same that is pyridinium dichromate. एक है वो सीआरओ थ्री के साथ। अगर सीआरओ थ्री को तुम एनहाइड्रस कर दो तो वो बेचारा माइल्ड बन जाता है। तो यहां तो एनहाइड्रस लिखा होता है, या फिर तुम इसको एसीटोन ले लो, ठीक है, मतलब वाटर के साथ नहीं होना चाहिए, वाटर से फ्री रहना चाहिए। इसमें से कुछ भी होगा तो that will be considered as mild oxidising agent. ये क्या करेगा, ये वन डिग्री अल्कोहल को सिर्फ aldehyde तक लेके जा सकता है, टू और थ्री के तो रिएक्शन सिमिलर होंगे, ठीक है। चलो फिर ये हो गया। अब बात करते ही हो गया फर्स्ट टाइप ऑफ रिएक्शन जो ऑलरेडी हमने कर लिए। Second type that is dehydrogenation of alcohols. मतलब क्या है, ये आपका कॉपर या सिल्वर के साथ हीट करी होती है। ये कुछ स्पेशल रिएक्शंस है, क्वेश्चंस भी आए ऊपर। क्या होगा इसके अंदर, अगर मेरे पास वन डिग्री अल्कोहल है और मैं इसमें कॉपर हीट दे दूं तो मेरे को क्या मिलेगा, इस केस में मुझे डायरेक्टली जैसे पहले रिएक्शन हो रहा था I will get aldehyde, कोई इश्यू नहीं है, इसमें आपको aldehyde मिलेगा। अगर आपके पास टू डिग्री अल्कोहल है, this is two degree alcohol, उसके अंदर आप सेम दोगे तो ये आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे आपको ketone मिलेगा। तो सर ये तो आपके पहले वाले रिएक्शन ही हो गए, यस, ये आपका सेम रिएक्शन जो पहले कर रहे थे वही हो गए, इसमें अलग क्या हुआ, ये तो सेम ही चीज हो रही है। लेकिन यहाँ पे थ्री डिग्री अल्कोहल अगर आपके पास होता है, थ्री डिग्री अल्कोहल ये अगर आपको मिला हुआ है, इसके अंदर कॉपर सिल्वर डालोगे और हीट करोगे, तब पहले क्या हो रहा था, पहले रिएक्शन नहीं हो रहा था, लेकिन यहाँ रिएक्शन हो जाता है। यहाँ पता क्या होता है, यहाँ पे एक्चुअली आपका डिहाइड, ये बेसिकली ऐसे सोचो वाटर निकालना है आपको, तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, एच कर दिया, ये मैंने वाटर बाहर कर दिया, तो ये अगर बाहर निकल जाएगा तो आप ये देखना आपको कुछ ऐसा रिएक्शन चीज मिलेगी। ये आ गया सी एच थ्री और ये बॉन्ड मैंने इधर शिफ्ट कर दिया तो ये बेसिकली बन गया C H two, that is I am going to get alkene. और ये है सबसे अलग reaction, this is where where most of us make mistake. हम लोग यहाँ पे ना नो रिएक्शन लिख देते हैं, ये थोड़ा सा आपका इंपॉर्टेंट है कि कॉपर सिल्वर 300 डिग्री सेल्सियस पे आपका थ्री डिग्री अल्कोहल को एल्कीन में कन्वर्ट कर देता है। बाकी अभी तक आपने कहीं रिएक्शन नहीं देखा होगा, बट यहाँ रिएक्शन होता है। फिर आगे बढ़ते हैं, next is special oxidising agent that is M N O two. अब यार ये जो एम एन ओ टू होता है ना, ये, ये आपको ध्यान रखना है, ये ऐसा नहीं हर जगह रिएक्शन करेगा, ये स्पेसिफिक रिएजेंट है, ठीक है, इनको बोला जाता है स्पेसिफिक रिएजेंट। स्पेसिफिक रिएजेंट है, स्पेसिफिक रिएजेंट का काम आपको देखना पड़ता है कि एक पर्टिकुलर जगह पे रिएक्शन करता है। यहां ये कहां करेगा, ये आपके पास अगर आपको अलाइलिक या बेंजाइलिक अल्कोहल दिख रहे हैं, जहां भी आपको अलाइलिक या बेंजाइलिक अल्कोहल दिखेगा वन डिग्री का, उसको कन्वर्ट कर देगा ये किसमें, aldehyde में, ठीक है। It is a mild oxidising agent. अगर आपको वैसे देखना है तो ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट समझते हैं आप लोग कि जो भी आपके वो वन डिग्री से अल्कोहल aldehyde और टू डिग्री से क्या करता था, टू डिग्री से ketone करेगा और थ्री डिग्री को क्या करेगा, थ्री डिग्री के साथ नो रिएक्शन, उसके साथ कोई रिएक्शन नहीं होगा, जो माइल्ड वाला काम करना है। बट ये स्पेसिफिक है, स्पेसिफिक मतलब अलाइलिक और बेंजाइलिक पोजीशन पे ही रिएक्शन करेगा। अलाइलिक समझते हो, अलाइलिक मतलब ये डबल बॉन्ड, जैसे ये मान लो ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड का ये कार्बन अलाइलिक होता है, और बेंजाइलिक ऐसा होता है, ये आपका बेंजीन है तो बेंजीन का ये वाला कार्बन जो होगा उसको बेंजाइलिक, बेंजीन का नेक्स्ट कार्बन, ठीक है, डबल बॉन्ड का नेक्स्ट कार्बन आपका अलाइलिक, बेंजीन का नेक्स्ट कार्बन आपका बेंजाइलिक, ठीक है। तो करते हैं क्वेश्चन करते हैं, ज्यादा बेटर क्लियर होगा। जैसे मान लो ये मेरे पास है कंपाउंड, इसमें क्या बोल रहा है, इसमें आपके पास पहले परमैंगनेट की बात कर लेते हैं।
आपको देखना है ये क्या बेंजाइलिक अलाइलिक में कुछ है ना भाई, यहाँ पे बेंजाइलिक अलाइलिक कुछ नहीं है, तो ये इसके साथ तो कुछ रिएक्शन करेगा नहीं, ठीक है, इसके साथ तो इसका कोई रिएक्शन नहीं होएगा, तो ये तो आपका एज इट इज रहेगा, इसमें कोई रिएक्शन नहीं होएगा, ठीक है। बट ये वाला कार्बन क्या है, डबल बॉन्ड का नेक्स्ट कार्बन, तो ये कैसा है, ये आपका अलाइलिक है। अगर ये अलाइलिक है, डिग्री भी देख लो, अलाइलिक 2 डिग्री, तो क्या कर देगा, अलाइलिक 2 डिग्री के साथ ये ketone बना देता है, तो ये क्या बना देगा, इधर, इधर आपका ketone बन जाएगा। वेयर एज ये क्या है, पीडीसी, पीडीसी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, स्पेसिफिक नहीं है, तो ये क्या करेगा, दोनों के साथ रिएक्शन करेगा, तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, यहाँ पे मुझे इधर डबल बॉन्ड ओ आ गया और इधर भी आपका ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है। ये आपका दोनों ही माइल्ड होते हैं, बट ये स्पेसिफिक माइल्ड है, ठीक है, इसकी नखरे ज्यादा थोड़े से। तो ये हो गया जी आपका रिएक्शन। अब बात करते हैं फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स। अब हाइड्रोकार्बन से भी आप क्या कर सकते हो, रिएक्शन करवा सकते हो और aldehyde ketones जनरेट कर सकते हो। ध्यान इस चीज का रखना है कि जो आपका हाइड्रोकार्बन में एक ओजोनोलिसिस मेथड है, ओजोनोलिसिस में हम लोग aldehyde ketone सिर्फ रिडक्टिव से बना पाएंगे, ऑक्सीडेटिव आपका ना आगे चला जाता है, मतलब वो कार्बोक्सिलिक एसिड तक भागता है, तो हम लोग ऑक्सीडेटिव नहीं प्रेफर करेंगे, हम लोग रिडक्टिव करेंगे। सर ये कहां पढ़ रखा है, आप लोगों ने हाइड्रोकार्बन्स में ये पढ़ रखा है, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस। बात करेंगे next, that is Kucherov reaction, ये भी आपने करा होगा, but let's revise it once again, ठीक है। पहले मैं ओजोनोलिसिस की बात करता हूं, क्या होता था ओजोनोलिसिस में। आप लोग एक एल्कीन, अगर मान लो मेरे पास एल्कीन है, जैसे ये मान लो मेरे पास एल्कीन है, ठीक है, ये ले लिया हमने एल्कीन, ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, ये हमारे पास है एल्कीन को अगर मुझे इसमें कन्वर्ट करना है, aldehyde में कर सकता हूं या ketone में कर सकता हूं, कोई भी एल्कीन को आपको कार्बोनिल कंपाउंड में कन्वर्ट करना है aldehyde ketone में, तो आप यूज करते थे ये मेथड। इसमें लेके कैसे आएंगे, रिजल्ट कैसे आता है, तो मान लो ये आर है, ये आर प्राइम, ये आर डबल प्राइम, ये आर ट्रिपल प्राइम। तो यहाँ पे क्या होएगा, आपको बस क्या करना है, आपको इसको बीच में से ब्रेक करना है और दोनों साइड ऑक्सीजन लगाना है। तो ये क्या बन जाएगा, इधर आप सोच देखना जरा, ये आ गया आपका आर, आर प्राइम एंड ये डबल बॉन्ड ओ। ऐसे ही यहाँ पे क्या आ जाएगा, ऐसे ही यहाँ पे R double prime, R triple prime और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड, बस that's it. यही करना है आपको, बीच में से तोड़ के दोनों साइड ऑक्सीजन लगाना है, ठीक है। तो ये होता है आपका ओजोनोलिसिस। इंपॉर्टेंट है, रिएजेंट क्या क्या रहेंगे आपके, तो रिएजेंट है ओजोन के साथ जिंक हो सकता है, ओजोन के साथ जिंक प्लस वाटर हो सकता है, ओजोन के साथ आपके पास डाइमिथाइल सल्फर हो सकता है, या ओजोन के साथ ट्राइफिनाइल फॉस्फीन हो सकता है। इसमें से कुछ भी हो, ये सारे रिडक्टिव के रिएजेंट्स हैं, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस के, ठीक है। ये हो गया। तो काम करते हैं, क्वेश्चन करें कुछ। चलो भाई, ये है मेरे पास ओजोन प्लस जिंक, तो काम करो बीच में से तोड़ दो इसको, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड हो और एच आ गया, यस, और क्या है, और इधर से एक एंड दो, दो कार्बन का aldehyde, तो इधर क्या बन जाएगा, ये आ गया डबल बॉन्ड ओ और ये आ गया एच। ये मिल गया मेरे को इस केस में, that is Your first product. यहाँ पे दोनों ही aldehyde बन गए। और इधर क्या है, इधर देखोगे तो इधर से अगेन बीच में से तोड़ना, ऑक्सीजन लगा देना है। तो ये तोड़ा मैंने, इधर क्या हो गया, इधर ऑक्सीजन आ गया, और इधर भी क्या आ जाएगा, इधर भी मेरा ऑक्सीजन आ गया। तो अब की बारी एक तरफ aldehyde मिल रहा है, एक तरफ ketone मिल रहा है। तो I hope that is clear. तो ये आपका ओजोनोलिसिस था। नेक्स्ट करते हैं, अगला है कुचरोव्स रिएक्शन। कुचरोव्स रिएक्शन में ध्यान रखना है कि अपने पास क्या है, अपने पास एक वो है मतलब ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, अल्काइन। अल्काइन के अंदर आपको रिएजेंट है that is mercury plus two state में होगा, ध्यान रखना, ठीक है। Mercuric sulphate in dilute H plus दे रखा होगा, या फिर कई बार वो डायरेक्टली एच जी प्लस टू लिख देता है। मतलब पॉइंट वही है कि आपका काम का रिएजेंट ये है एच जी प्लस टू, ये आपको देखना किसी तरह भी दे सकता है, H G C L two के रूप में भी दे देता है कई बार, तो ध्यान रखना है इसका। अगर ये दे रखा है, मैं मैकेनिज्म नहीं बता रहा हूं, मैं आपको हर जगह जुगाड़ बताऊंगा जहां से आपका क्वेश्चन जल्दी निकल जाए। आपको ऐसे केस में क्या करना है, आपके पास होंगे इनसे ना, इस पूरे झमेले से तुम्हें मिलेगा दो चीजें, एक मिलेगा तुम्हें OH आयन, एक मिलेगा तुम्हें H plus ion. अब पॉइंट ये है कि किसको कहां पे ऐड करें। आप ना OH को वहां ऐड करोगे जहां अगर कार्बोकेटाइन बनता तो स्टेबल बनता। तो OH कहां पे ऐड करना है, जहां कार्बोकेटायन स्टेबल होगा। कहां कार्बोकेटायन स्टेबल होता। तो मुझे आप बताओ ट्रिपल बॉन्ड के कौन सी तरफ कार्बोकेटायन स्टेबल होगा? भाई यहां पे देखो, इधर अगर बनाते तो आर का क्या आता, आर का प्लस आई आता, तो यहां पे मुझे लगता है कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल होगा। यहां पे H का कुछ नहीं होता तो यहां कार्बोकेटायन स्टेबल नहीं होगा। जहां कार्बोकेटायन स्टेबल होगा बस चुपचाप वहां OH लगा दो। तो मैं क्या करूंगा, यहां पे OH एक बॉन्ड तोड़ के यहां पे क्या लगा दूंगा, यहां पे लगा दूंगा OH, तो इस पे लगा दिया मैंने OH, और इधर दूसरी तरफ क्या लगा देंगे, दूसरी तरफ लगा देंगे H। बस ये हरकत कर दी पहले आपने, यस, और यहाँ पे एक बॉन्ड और होगा ना, एक और बॉन्ड होगा, ठीक है, ये बन गया मेरे पास। ये है आपका स्टेप नंबर वन, विदाउट रीअरेंजमेंट। जहां कार्बोकेटाइन बनता नहीं है, ये बस जुगाड़ आंसर लाने का, कार्बोकेटाइन जहां स्टेबल होगा वहां पे आपने OH लगा दिया। अच्छा अब ये क्या मिला मुझे सर, ये मुझे मिल रहा है, ये देखना ईन प्लस ऑल, तो ये तो मेरा इनॉल फॉर्म बन गई, और इनॉल फॉर्म को क्या कर होता है, इनॉल फॉर्म का, इनॉल फॉर्म का होता है टॉटोमेरिज्म। तो यहां पे आपकी हो जाएगी टॉटोमेरिज्म, और टॉटोमेरिज्म करते ही ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, देखना भाई, ये कन्वर्ट हो गया आपका सीधा सीधा, ये आपका वाटर उठाएगा मीडियम से एच, तो क्या कर देगा आपका, अब की बारी हमारे को मिल गया एक कार्बोनिल कंपाउंड। तो देख रहे हो अल्काइन से शुरू करा तुमने, अल्काइन से शुरू करके तुम्हें क्या मिल गया, तुम्हें कार्बोनिल कंपाउंड मिल जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये ketone aldehyde कुछ भी हो सकता है, डिपेंड कंडीशन क्या किस पे आ रही है, but yes this is how you can prepare it. Alright, तो ये आपका कुचेरोव्स रिएक्शन है, इंश्योर करना है ये रिएजेंट, और इसमें टॉटोमेरिज्म होती है, जिसको टॉटोमेरिज्म नहीं पता पहले वो रिवाइज कर ले, ठीक है। चलो एक काम, यहाँ पे मैंने शॉर्टकट पूरा जो जो चीजें मैंने लिखी हैं वो बताई हैं, वो सारे रूल्स आपके यहाँ पे मिल जाएंगे। मैं साइड हो जाता हूँ, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। चलो करें फिर question, let's solve the questions. ये आ गया हमारे पास, क्या बोल रहा है इसमें, कहता है यार आपके पास इसमें वही हरकत, यहाँ पे किसमें कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, इधर से एच आर है, इधर से सी एच थ्री, तो ये प्लस आई देगा, तो यहाँ कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, यहाँ स्टेबल होगा, तो इस तरफ लगाना है अपने को वो, इस तरफ क्या बनेगा, इस तरफ OH लगेगा, ठीक है, एक बॉन्ड ब्रेक कर दो और इधर आपका सी एच टू, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब टॉटोमेरिज्म करेंगे इसकी, ये टॉटोमेरिज्म करेगा, टॉटोमराइज करा इसने, तो यहाँ पे हो गया इसकी टॉटोमेरिज्म, तो क्या हो जाएगा, ये आ गया C H three C double bond O, ये आपका सी एच थ्री, ठीक है, ये आपका कंपाउंड बन गया। अगला करते हैं, इसमें क्या है, फिर से वही वाली बात, यहां से तो आपको प्लस आई मिल रहा है, लेकिन इधर से क्या मिल रहा है भाई, इधर से तो रेजोनेंस हो रही है, this is resonance, और रेजोनेंस हमेशा प्लस आई से स्ट्रांग होती है, तो ये वाला कार्बोकैटायन अब की बारी ज्यादा स्टेबल होगा, तो यहां पे आपका कार्बोकैटायन सबसे स्टेबल होगा। तो इसी पोजीशन पे क्या करेंगे, यहीं कर देता हूं, यहीं पे अपना OH लग जाएगा और यहीं पे आपका H लग जाएगा। अब क्या होएगा, नेक्स्ट स्टेप पे आपको इसको टॉटोमराइज करना है, तो आप जब फाइनल प्रोडक्ट बनाओगे तो it will look like this, देखना भाई, C यहां डबल बॉन्ड O आ जाएगा, इधर आपका सी एच टू, इधर आपका सी एच थ्री, ये बन गया आपका कंपाउंड। अब की बारी that is the final answer, ठीक है। इस तरह से आप क्वेश्चंस करोगे, जुगाड़ पता लग जाओगे, अपने आप सारे आंसर तक पहुंच जाओगे, ठीक है। चलो अब आते हैं, अब तक जो हमने मेथड्स करे those were specific to your aldehyde and ketones, मतलब aldehyde ketones के अपने अपने मेथड्स थे जिसमें मतलब दोनों मिल जाते हैं। अब जो मैं करवाने जा रहा हूं वो है जो सिर्फ aldehydes को ही बनाएंगे, इसमें ketone नहीं मिलेगा आपको, aldehyde के स्पेसिफिक मेथड, इसमें कुछ नेम रिएक्शंस हैं, और नेम रिएक्शंस की इंपॉर्टेंस आजकल के पेपर में तो बहुत ज्यादा हो रखी है, बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे हैं इसके ऊपर, कई बार तो डायरेक्ट नाम ही पूछ लेता है। अभी ये रोजनमुंड का भी इसी साल आया क्वेश्चन, पिछले साल, यस। तो चलो करते हैं क्वेश्चन। तो कौन से कौन से पढ़ने हैं, रोजनमुंड रिएक्शन पढ़ना है, स्टीफन रिएक्शन पढ़ना है, और अपने को डाइबल एच पढ़ना है। Let's do it one by one. क्या है सबसे पहले, पहले पढ़ते हैं रोजनमुंड रिएक्शन। इसमें क्या होता है रिएक्शन में, आपके पास होता है भैया एसिड क्लोराइड, ये एसिड क्लोराइड है। एसिड क्लोराइड को आप क्या करोगे, आप सॉरी एसिड क्लोराइड को आप कन्वर्ट करोगे aldehyde में।
तो ये आपका aldehyde है। तो एसिड क्लोराइड को aldehyde में कन्वर्ट करने का तरीका है। रिएजेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, hydrogen in platinum in BaSO4, जो, जो कि आपका जल्दी सॉल्वेंट जो रहता है वो क्विनोलिन रहता है। ये जो होते हैं ना, ये आपका बेसिकली काम करते हैं एज कैटालिस्ट पॉइजन। तो पॉइजन के जैसे काम करता है, मतलब ये जो BaSO4 quinoline है ये आपका पॉइजन करता है। पॉइज, कैटालिस्ट पॉइजन का मतलब होता है कैटालिस्ट की एक्टिविटी, मतलब ये एक्टिविटी कम कर देता है। ऐसे hydrogen platinum strong reducing agent है, लेकिन जब आप BaSO4 quinoline डालते हो तो वीक हो जाता है। तो वो क्या करेगा, वो आपका एसिड क्लोराइड को aldehyde तक लेके जाता है, aldehyde को फर्दर अल्कोहल तक वो रिड्यूस नहीं कर पाता। तो ये आपका रिएजेंट है, याद रखना है इसको। और कहीं ना कहीं ये रिएजेंट पहले भी देख रखा है, ये रिएजेंट पहले भी देखा हुआ है, कहां देखा हुआ है, इसका एक नाम होता है। ये रिएजेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है भैया आपका, इसका एक नाम है, इसको याद है हम लोग लिंडलर्स कैटलिस्ट भी बोलते थे, लिंडलर्स कैटलिस्ट। और कुछ याद आ रहा होगा, ये क्या करता था, कहीं ना कहीं आपका ट्रिपल बॉन्ड को, एल्काइन को एल्कीन में कन्वर्ट करता था। कौन सा, सिज में। यस, ये, ये वाला काम भी करता है, मतलब अल्काइन को आपका कन्वर्ट करता है किसमें, एल्कीन के अंदर, लेकिन कौन सा एल्कीन, सिज एल्कीन। ये आपने हाइड्रोकार्बन्स में पढ़ा हुआ है। यस, तो चलो फिर एक काम करते हैं, क्वेश्चन ले लेते हैं, दोनों चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे मेरे पास क्या है, यहाँ पे मेरे पास एसिड क्लोराइड है, तो इसका तो aldehyde बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ मेरे पास क्या है, ट्रिपल बॉन्ड, तो इसको क्या करना है, इसको आपको सिज एल्कीन में कन्वर्ट करना है। तो रिएक्शन लिख देते हैं फिर इसका। देखो ये कुछ ऐसा दिखेगा मुझे, सी ये आ गया, इधर एच आ गया, ठीक है, इसको तोड़ के आपने एच एच लगा दिया, ठीक है, और इधर आ गया भैया सी एच टू, और इधर आ गया भाई सी, ये double bond O and then you will have H, ठीक है। तो क्या क्या चेंज हुआ, एक यहां से ये चेंज हुआ, एक यहां से ये चेंज हुआ, तो these are the two changes. इससे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो ये था भैया आपका रोजनमुंड रिएक्शन। नेम रिएक्शन है, दिमाग में रखना है, फंस सकता है क्वेश्चन। अगला, अच्छा इसमें हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज रह गई इसके बारे में, वो है रोजनमुंड रिडक्शन से आप कभी फॉर्मेल्डिहाइड नहीं बना सकते हो। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि formaldehyde can not be prepared by this reaction. क्या होता है फॉर्मेल्डिहाइड के केस में, अगर आप फॉर्मेल्डिहाइड के लिए आपको क्या चाहिए होगा, ये वाला क्लोराइड चाहिए होगा। अब जब आप इसके साथ इसका रिएक्शन करवाते हो ना, तो ये ना कंपाउंड अनस्टेबल होके ब्रेक कर जाता है। ये क्या करता है, ये आपका CO plus, इधर क्या बचा आपका पीछे, पीछे आपका यहां से H और Cl मिलके HCl बना देंगे, तो ये आपके कंपाउंड बन जाता है। तो इस केस में आपको aldehyde नहीं मिल पाता, तो फॉर्मेल्डिहाइड को आप इस मेथड से प्रिपेयर नहीं कर सकते हो, ये थोड़ा सा याद रखना। आगे बढ़ते हैं, next is Stephen reaction. Stephen reaction कहां होगा, अल्काइल नाइट्राइल्स। अगर आपके पास अल्काइल नाइट्राइल्स हैं और आपको इसको कन्वर्ट करना है अल्कोहल aldehyde में, इस वाले कंपाउंड को, मतलब नाइट्राइल्स को या साइनाइड्स को आपको कन्वर्ट करना है aldehydes में, तो this is what you can use. बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे मतलब मैंने देखा है भयंकर गलतियां करते हो तुम लोग कि तुम इस रिएजेंट को ना याद करने में गड़बड़ कर देते हो, मतलब रिएजेंट याद होके भी गलत कर देते हो। कैसे? यहां पे जो रिएजेंट है वो एक्चुअल में है S N C L two plus H C L, ये रिएजेंट होता है और मैंने लिखवा दिया है it is not this, not your S N plus H C L. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये अलग चीज करता है, वो अलग चीज करता है, ठीक है। ये भी मैं बता देता हूं, ये this is mild reagent, mild reagent, ये माइल्ड रिएजेंट होता है और ये आपका स्ट्रॉन्ग रिएजेंट होता है, स्ट्रॉन्ग रिएजेंट, ठीक है। यहां पे मैं दोनों के काम क्लियर करवाता हूं, ठीक है। ये माइल्ड है, वो स्ट्रॉन्ग है। इससे भी आपको H मिलता है, उससे भी आपको H मिलता है। ये आपको दो H देता है और ये आपको चार H देता है, ठीक है। तो मतलब ये बहुत ज्यादा रिड्यूस करेगा, ये कम रिड्यूस करेगा। ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। एक काम करते हैं, क्वेश्चन के रूप में क्लियर करता हूं। अगर आपके पास S N C L two plus H C L है तो कुछ नहीं है, आपको जो साइनाइड दिख रहा है इसको सीधा सीधा aldehyde में कन्वर्ट कर दो, तो क्या हो जाएगा, ये आपका aldehyde में कन्वर्ट हो जाएगा, बस इतना है। लेकिन अगर आपको S N plus C H C L, ये देखो ये माइल्ड है तो ये वो करेगा जो तुम्हें करवाना था, aldehyde बनाना था, ये आपका स्ट्रांग होगा। अगर ये स्ट्रांग होगा तो ये क्या करेगा, ये इसको पूरे का पूरा कन्वर्ट कर देगा किसमें, C H two N H two. मतलब यहां पे क्या किया, क्योंकि मैंने बताया ये क्या करेगा, ये चार हाइड्रोजन देता है, और अगर ये चार हाइड्रोजन देगा तो दो हाइड्रोजन इसको मिल जाएंगे, दो हाइड्रोजन इसको मिल जाएंगे, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका एमीन्स के अंदर। तो S N plus H C L के अंदर ध्यान रखना, ये आपको एमीन्स दे देगा, aldehyde नहीं मिलेगा इस केस में। और यही गड़बड़ तुम करते हो क्योंकि रिएजेंट बहुत सिमिलर है, तो इसका ध्यान रखना स्टीफन रिएक्शन का। स्टीफन रिएक्शन के अंदर S N C L two होता है, एस एन नहीं होता। ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट is डाइबल एच। पहले तो डाइबल एच का स्ट्रक्चर बना लेते हैं, क्या होता है भाई। इसका है फुल फॉर्म है di isobutyl aluminium hydride. Di isobutyl aluminium hydride मतलब आपके पास ये है एल्यूमिनियम, ठीक है, इसके साथ लगे हैं दो आइसोब्यूटाइल ग्रुप, तो ये हो गया भैया मेरा एक आइसोब्यूटाइल और ये हो गया मेरा दूसरा आइसोब्यूटाइल। तो डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम और इसके साथ लगाना एक हाइड्राइड, ये आ गया हाइड्राइड। देखो यार डाइबल एच का ना एक बहुत बल्कि हाइड्राइड डोनर है, ठीक है, इसको बोलते हैं बल्कि हाइड्राइड डोनर। थोड़ा सा भारी भरकम मोटा आदमी है ये, इसकी वजह से ये बहुत ज्यादा हाइड्रोजन नहीं दे पाता, ये एक हाइड्रोजन पे खुश है। तो ये कितना हाइड्राइड देगा, हाइड्राइड डोनेटेड पर मॉलिक्यूल Only one. तो ये बेचारा सिर्फ एक हाइड्राइड दे सकता है पर मॉलिक्यूल, और उसके चक्कर में क्योंकि ये एक हाइड्राइड दे सकता है तो ये ना इसको हम लोग माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट मानते हैं। अब इसका एक कजन तुमने पहले पढ़ा हुआ था, याद है तुमने lithium aluminium hydride, sodium borohydride ये सब पढ़ रखे हैं। वो थोड़े से तगड़े होते हैं, जबरदस्त, मतलब लिथियम तो बहुत ही तगड़ा होता है, वो स्ट्रॉन्ग हाइड्राइड डोनर्स है। ये बहुत माइल्ड होता है, ये कहता है आराम से, मतलब ठंड पाओ, कोई जल्दबाजी नहीं है, एक, एक, एक तो हाइड्रोजन ले लो यार बस, ठीक है। ये वो बंदा है, तो ये बहुत स्ट्रांग नहीं होता, ठीक है। तो जैसे हम लोगों ने देखा है कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की अगर मैं बात करूं तो याद हो aldehyde से अल्कोहल बना देता है, ये aldehyde पे खुश है, ये aldehyde के आगे रिएक्शन ही नहीं करता, ठीक है। तो करते हैं काम करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे कुछ रिएक्शंस दे रखे हैं, ठीक है, करो भाई। जैसे ये है, कहता है हमारे पास एसिड हैलाइड है, अगर एसिड हैलाइड है और तुम उसके अंदर डाइबल एच दे दो, डाइबल एच दे दिया हमने, तो कहता है भाई प्रोडक्ट बताओ क्या होएगा। वो यार सीधी सीधी बात, हर जगह आपको aldehyde मिलेगा, यहां भी आपको aldehyde मिलेगा, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड लोगे तो भी ये aldehyde तक जाता है, अच्छा एस्टर लोगे तो भी ये aldehyde तक जाता है, अच्छा ये नाइट्राइल दोगे तो भी ये aldehyde तक जाता है, ठीक है। तो हर केस में आपको क्या मिल जाएगा, aldehyde मिल जाएगा। तो डाइबल एच जो होता है वो बड़ा ठंडा आदमी है, वो ना aldehydes को फर्दर इसके अंदर आप अगर डाइबल एच और दे भी दोगे तो डाइबल एच के साथ यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होता। बड़ा डायरेक्ट आदमी है, कहता नहीं करना तो नहीं करना, ठीक है। तो aldehydes के साथ इसका और रिएक्शन नहीं होता, अल्कोहल्स तक रिड्यूस ही नहीं होएगा। अगर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लेते तो रिएक्शन करवा देता था, याद आ रहा है। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो जैसे एक क्वेश्चन ले लेते हैं ये वाला, क्या करना है, साइनाइड लिया इसने आपकी बारी, तो क्या करेंगे, डाइबल एच है तो वो क्या करेगा, वो इसका aldehyde बना देगा, it will convert itself to aldehyde. तो ये लो भैया इसका aldehyde बना दिया हमने, ठीक है। अच्छा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड वो तो भैया बहुत स्ट्रांग होता है, तो वो तो पूरा पूरा तोड़ देगा इसको, यहां से भी जितने हाइड्रोजन देने हैं, दो हाइड्रोजन इसको दे देगा, दो हाइड्रोजन इसको दे देगा, ये तो पूरा पूरा ब्रेक कर देगा। तो ये क्या कर देगा, ये पूरा पूरा इसको ब्रेक करेगा और कन्वर्ट कर देगा किसमें, इस कंपाउंड में। तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड बहुत स्ट्रांग होता है। जैसे यार कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं वो वही हरकत होगी स्टीफन वाली। ये कौन सी हरकत करता है, ये हरकत करता है S N C L two plus H C L वाली, और ये कौन सी हरकत करता है, ये S N plus H C L वाली। तो उसकी वाली हरकतें हो रही हैं। तो ये स्ट्रांग है, ये माइल्ड है, ठीक है, उस तरह से सोच सकते हो इसको तुम। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट is aromatic aldehydes. अब मैं जो रिएक्शन करवा रहा हूं वो एरोमेटिक aldehydes को बनाने के स्पेसिफिक रिएक्शंस है। अगेन इसमें भी नेम रिएक्शंस है और इस सारे एनसीईआरटी में दे रखी है, तो इनसे क्वेश्चंस बनते हैं बहुत। तो पहले बात करते हैं इटार्ड रिएक्शन की। इटार्ड रिएक्शन दो तरह से करवाया जा सकता है, या तो आप ये ले सकते हो क्रोमाइल क्लोराइड, या फिर आप chromic chromic oxide plus your ये है एनहाइड्राइड, ये ऐसा है, ये this is basically this group, ठीक है, पूरा आपका एनहाइड्राइड है ये, ठीक है, ये आ गया, ये ग्रुप है ये। इसको बस शॉर्ट में आप ऐसे लिख देते हो, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना कि ये AC2O लिखा होता है तो तुम डर जाते हो ये क्या है, ये यही है, ठीक है। अब इसके ऊपर इटार्ड रिएक्शन के ऊपर जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो तो स्ट्रक्चर के ऊपर भी पूछ लिया उसने, तो इसका थोड़ा सा मैकेनिज्म देख लेते हैं। पहले मैं करा रहा हूं C R O two C L two के साथ। इसका क्या है भाई, देखो आप जब C R O two C L two देते हो तो ये कंपाउंड रिएक्ट करता है और आपको कुछ ऐसा सा इंटरमीडिएट देता है। एक बार इस इंटरमीडिएट के ऊपर सवाल आया हुआ है तो हम इस इंटरमीडिएट को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ये इंटरमीडिएट आपको मिलता है, उसके बाद होती है इसकी हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस कैसे होती है वो मैं आपको बता देता हूं। आप सोचो कि यहां पे आपने H दिया, इधर आपका OH, यहां पे आपने H दिया, इधर आपने दिया OH। तो I think तुम्हें ये दिख रहा होगा, ये पूरा स्ट्रक्चर इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। और एक कार्बन पे दो OH बहुत अनस्टेबल होते हैं, तो वहां से क्या हो जाता है, वहां से भाई आपका वाटर का रिमूवल हो जाता है, तो वाटर हट के आपको क्या मिल जाएगा, aldehyde मिल जाएगा। तो तुम्हें क्या याद रखना है, तुम्हें यही याद रखना है कि toluene, this is toluene, very very important. Toluene से तुम्हें सीधा सीधा क्या मिल जाएगा, बेंजल्डिहाइड मिल जाएगा, अगर तुम उसके अंदर डाल दो C R O two C L two और कोई भी सॉल्वेंट, अगर लिखा सी एस टू ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। This is your Etard reaction. यही इटार्ड रिएक्शन आपका एनहाइड्राइड से भी दिखा देते हैं वो। इसको कैसे करेंगे ये देख लेते हैं। यहां पे अपने बारी, अब की बारी C R O three plus A C two O, वही मैं तुम्हें बोला ये क्या है, ये बेसिकली आपका ये है स्ट्रक्चर। फिर से बना देता हूं ताकि तुम इसको कंफ्यूज ना करो। ये होता है भैया आपका स्ट्रक्चर, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर ये है। तो बस वही है, अब की बारी यहां से एक ऐड होएगा, देखो यहाँ पे एक बार इधर से इधर से एडिशन हुआ, ठीक है, इधर से एक बार सेम एडिशन इधर हुआ, ये बन गया आपका। फिर से वही वाली बात, अब भी हाइड्रोलिसिस करनी है, ये आपने H plus दिया, यहाँ पे OH, यहाँ पे आपने H plus दिया, यहाँ पे आपने दिया OH, तो ये आपने रिएक्शन कर दिया। ये कंबाइन करेंगे तो फिर क्या होएगा, जब ये हाइड्रोलाइज करेगा ये स्ट्रक्चर मिल जाएगा, ये तो वही वाला स्ट्रक्चर हो गया, यहां से वाटर आपका निकल जाएगा एंड आपको प्रोडक्ट अगेन aldehyde मिल जाएगा, that is benzaldehyde. तो टोलुइन से अगर मुझे बनाना है बेंजल्डिहाइड तो this is how you can make it, ठीक है। ये दोनों ही इटार्ड रिएक्शन है, मतलब दोनों ही बोलते हैं, जनरली वो पहले वाले को ज्यादा पॉपुलर है वो। तो आगे बढ़ते हैं, next is Gattermann Koch reaction. Gattermann भाई साइंटिस्ट बड़ा मजेदार था, इसने ना बहुत रिएक्शन करे हैं। दो रिएक्शन हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं, एक है गेटरमैन कूच, एक है गेटरमैन रिएक्शन। गेटरमैन कूच के अंदर रिएजेंट इंपॉर्टेंट है, ये होता है कार्बन मोनोक्साइड प्लस HCl और कोई भी साथ में लुईस एसिड, एल्यूमिनियम क्लोराइड हो सकता है, जिंक क्लोराइड हो सकता है, कोई भी लुईस एसिड। ये क्या करता है, ये पूरे झमेले से ना, इस पूरे झमेले से मैं तुम्हें ये बता देता हूं, तुम्हें याद रखना है, तुम्हें ना ये चीज मिलती है, ये मिलता है तुम्हें, ऐसे लिख देता हूं, ये एडिशन आपको मिलता है। मतलब इस पूरे को अभी मैं करके दिखाऊंगा कैसे, इस पूरे को में से आपको ये मिलेगा और ये क्या करेगा, ये बेंजीन इसके ऊपर अटैक करेगा एंड आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा ये। This is what we are going to get. ये आपका फाइनल प्रोडक्ट है, मतलब वही है बेंजल्डिहाइड आपने मिल गया यहाँ पे। तो this is how you can prepare benzaldehyde. तो ध्यान रखना है बेंजीन से अगर मुझे बनाना है, अभी तक टोलुइन से बना रहे थे, लेकिन अगर बेंजीन से बनाना है तो आप गेटरमैन कूच रिएक्शन कर सकते हो, carbon monoxide plus HCl plus aluminium chloride, ठीक है। अब कैसे होता है, स्टेप बाय स्टेप आप रिएक्शन देखते हैं। सबसे पहले आप ध्यान रखेंगे कि आपके पास क्या है, आपके पास HCl था, वो एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन करेगा। कैसे? ये जो क्लोरीन है ये इसके ऊपर अटैक करेगा, तो आपका जो H plus होता है ये क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा, ये साइड में निकल गया, इसका हमें कोई लेना देना नहीं है। ये जो H plus होगा ये कार्बन मोनोऑक्साइड के इसके ऊपर अटैक होगा, तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करेगा, यहां से अपना अटैक करेगा इसके ऊपर, H plus के ऊपर, तो ये आपको ये चीज मिल गई। अब ये जो बॉन्ड है ये शिफ्ट कर जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज क्या हो गया, ऑक्सीजन पे जब पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, वो यहाँ पे भी था वैसे, ये क्या होता है, ये आपका अनस्टेबल होता है, तो ऑक्सीजन के पॉजिटिव चार्ज को वो हटाना चाहेगा, उसने बॉन्ड शिफ्ट करा, तो अब क्या हो गया, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। और मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था ये चीज जनरेट हो रही है, मैंने तुम्हें पहले लिख दिया कि इस पूरे झमेले से तुम्हें ये मिलेगा। वो जब जनरेट हुआ डायरेक्ट आपके बेंजीन ने अटैक करना है और आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा सीधा सीधा बेंजल्डिहाइड। तो अगर बेंजीन से बनाना है तो तुम गेटरमैन कूच रिएक्शन कर सकते हो, सिमिलर सा रिएक्शन ही गेटरमैन का होता है, ठीक है। पहले अब यहाँ पे क्या यूज कर रहे थे आप, आप यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड यूज कर रहे थे। अगर मैं कार्बन मोनोऑक्साइड की जगह पे ले लूं HCN, तब भी हरकत वही है, इसको बोलते हैं गेटरमैन रिएक्शन, ठीक है। इस पूरे झमेले से अगेन मैं तुम्हें बोलूंगा, इस पूरे झमेले से तुम्हें फिर वही चीज मिलनी है, तुम्हें ये याद रखना है कि ये चीज मिलेगी मुझे फिर से, और ये चीज मिल गई, ठीक है, बस इसके अंदर ऐड कर दो। अगर ये मुझे मिल जा रहा है तो मैं क्या करूंगा, बेंजीन मेरा इस कार्बन पे अटैक करेगा, अगेन मुझे क्या मिल जाएगा, अगेन मुझे मिल जाएगा C double bond O H. तो आपकी बारी क्या चेंज आया, अब पहले क्या था, पहले था HCl aluminium chloride तो अभी भी है, लेकिन CO था, अब क्या आ गया, अब CO की जगह पे HCN आ गया। तो आप CO लोगे तो, तो गेटरमैन कूच रिएक्शन है, आप HCN लोगे तो गेटरमैन रिएक्शन है, बस इतना सा फर्क है। दोनों का प्रोडक्ट रिएक्शन ऑलमोस्ट सब सिमिलर है, ठीक है। यहाँ पे जैसे मैं दिखा देता हूं, फिर वही फर्स्ट स्टेप तो I think same सही है, H plus आपका फ्री हो गया। अब H plus किसके ऊपर अटैक करेगा, पहले CO पे अटैक कर हो रहा था, अब आपका HCN से होगा। तो HCN में क्या है, ये आपका नाइट्रोजन जो है, ये कार्बन था, तो ये नाइट्रोजन के ऊपर पहले आपको बॉन्ड शिफ्ट करा, उससे क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव हो गए। अब नाइट्रोजन नेगेटिव चार्ज आ रहा है तो वो अटैक करेगा H plus पे, तो उससे हमारे को ये चीज मिल गई। ये चीज जब आपको मिलेगी, अब ध्यान रखना अटैक आपका इधर से होएगा, ठीक है, अटैक आपका इधर से हुआ, जब अटैक करा तो आपको ये चीज मिलेगी। अब करनी है आपको हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस कैसे होती है, ये आ गया OH माइनस, ये आ गया H plus, ऐसे ही एक और OH माइनस, ऐसे ही H plus. तो ये तीन बन के क्या बना देंगे, अमोनिया निकल जाएगा यहां से, अमोनिया बाहर आ जाएगा, प्लस आपको क्या मिल जाएगा, दो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं अगर चाहते हो इससे एक स्टेप और ऐड कर लो तो ये आपको कुछ ऐसा मिल रहा होगा बीच में सी, ये आ गया OH, ये आ गया OH और ये आ गया H। और मुझे पता है ये क्या होता है, अनस्टेबल होता है, तो उससे क्या मिल जाएगा मुझे, यहां से वाटर निकल के मुझे ये चीज मिल जाएगी। तो मतलब ये थोड़ा सा मैकेनिज्म कॉम्प्लिकेटेड हुआ, लेकिन मैं इसको ऐसे याद नहीं रखता, मैं सीधा सीधा याद रखता हूं कि भाई गेटरमैन कूच और गेटरमैन रिएक्शन सिमिलर है, ठीक है, प्रोडक्ट सेम ही मिलना है इन the end. तो तुम क्या करो, तुम सीधा सीधा वो पहले वाले को याद रखो, ठीक है, ये आपको क्या मिलना है, आपको सी एच ओ, मतलब ये वाला न्यूक्लियोफाइल मैंने बताया ना तुम्हें, तुम इसी से याद रखो, ये शॉर्टकट आंसर निकालने का, इससे आंसर निकल जाएगा तुम्हारा। ऑलराइट, चलो फिर that is all about Gattermann. अब लास्ट करते हैं, that is side chain halogenation. Side chain halogenation क्या बले है, देखो यार अपने पास क्या है, अपने पास यहां पे टोलुइन है, टोलुइन को तुमने लिया और तुमने क्या करा, उसमें क्लोरीन डाला लाइट के साथ। ये इंपॉर्टेंट है, ये टू इक्विवेलेंट, ये लिखा हो भी सकता है नहीं भी लिखा हो, तुम्हें मान के चलना टू इक्विवेलेंट है। उससे क्या मिलेगा, उससे तुम्हें मिलेगा ये, ये दो हाइड्रोजन रिप्लेस हो जाएंगे किससे, क्लोरीन से, ये आपने रिप्लेस कर दिए, ठीक है, दो हाइड्रोजन आपके रिप्लेस होने चाहिए। फिर क्या होगा, फिर अब इसके अंदर क्या है, इसके अंदर होगा OH का SN2 attack. तो जहां जहां आपके पास क्लोरीन होगा वो आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है, एक बार यहां पे होगा, एक बार यहां से होगा, तो दोनों क्लोरीन बाहर निकल जाएंगे। तो क्या मिल जाएगा मुझे देखना जरा, यहां पे मेरे पास आ जाएगा OH और यहां भी मेरे पास आ गया OH, और मैं जानता हूं सेम कार्बन पे दो H क्या होते हैं, अनस्टेबल, तो ये क्या हो जाएंगे, बाहर निकल जाएंगे। तो यहां पे हमारे पास फाइनली जो प्रोडक्ट आ रहा है that is this COH, again वही चीज। तो इसको बोलते हैं side chain halogenation. Generally chlorine use किया जाता है, टू इक्विवेलेंट, ठीक है, तो इस तरह से भी आप बना सकते हो। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, next is MOP of ketones. Ketone से तुमने कैसे बनाया, मतलब ketone जो, सॉरी, ketone को बनाना है, स्पेसिफिक ketone है, ठीक है, तो किससे बना सकते हैं, एसिड हैलाइड से, नाइट्राइल से, बेंजीन से, तीनों से बन सकता है। पहले पकड़ते हैं एसिड हैलाइड। एसिड हैलाइड ये वाला है, आपने इसके अंदर डाला ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ठीक है, this is your Grignard reagent. इसके बारे में तो इतना मतलब तुम जानते हो अब तक, तो मैं क्या ही बोलूं, सुपर रिएजेंट है। क्या करना है आपको सीधा सीधा बता देता हूं, तुम इसका इसके ऊपर अटैक करो, इसको बाहर कर दो, तो सीधा सीधा तुम्हारे पास प्रोडक्ट आ जाएगा, that is this, ठीक है, ये आपका प्रोडक्ट आ गया, बस यही निकालना है, ठीक है। और जो हरकत तुम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करते हो, ठीक है, इसको बोलते हैं di alkyl, this is di अल्काइल कैडमियम। वैसे तो इसका रिएक्शन अलग तरह से होता है, लेकिन मैं तुम्हें वही चीज बोलता हूं, ठीक है। अगर हमारे पास अलग तरह से रिएक्शन होना है, ठीक है, पर तुम क्या कर सकते हो, तुम यहां भी वही हरकत कर सकते हो। इसको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ही मान लो, ये काम करो ना, तुम्हारे लिए आसानी कर देता हूं, ग्रिग्नार्ड जैसे मान लो इसको, ठीक है। अगर ग्रिग्नार्ड जैसे मान लेते हो तो फिर वही वाली बात जैसे वहां पे बनाया वैसे बना दो, यहाँ पे R prime C double bond O R prime, खत्म क्वेश्चन। क्यों इतना कॉम्प्लिकेट करना, दैट्स इट, ठीक है। I hope this is clear, क्यों इतना कॉम्प्लिकेट करें, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट is this, ठीक है, that is from nitrile. Nitrile में कैसे करेंगे भाई, अब ग्रिग्नार्ड का होता है अटैक, ठीक है, this is the Grignard will attack here, I hope this is clear. यहां पे क्या होएगा, नाइट्राइल पे अब पहले ग्रिग्नार्ड का अटैक होएगा इस कार्बन पे, ठीक है, ये आपको देगा ऐसे, तो ये कुछ आपको कंपाउंड ऐसा बनेगा, देखना, R prime C double bond N, ये आ गया एच, ये एच हमारा वाटर से मीडियम से एच उठाएगा, ठीक है, तो ये आ गया और इधर लग गया भैया आपका ग्रिग्नार्ड का आर, ठीक है। अब क्या करनी है, अब इसकी करनी है हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस इसकी कैसे होती है, आप कंपाउंड तोड़ते हो, इधर आ गया भैया OH, इधर आ गया H, इधर आ गया OH, इधर आ गया H, तो क्या जुड़ेगा, आर प्राइम सी, इधर दो OH लगेंगे इसके साथ, ठीक है, और इधर आ गया भाई आर। और फिर जानते हैं दो OH जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये आपके अनस्टेबल होते हैं, तो यहां से क्या निकल जाएगा, लास्ट में तुम्हारे पास प्रोडक्ट यही आ जाएगा, डबल बॉन्ड ओ, और ये आ गया आर, ठीक है, तो अगेन ketone बन गया। तो नाइट्राइल से भी आप ग्रिग्नार्ड का रिएक्शन करवाओगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको ये कंपाउंड मिल जाएगा, that is ketone, ठीक है। नेक्स्ट पकड़ते हैं, तो इसका एक रिएक्शन दे रखा है, करते हैं भैया, ये है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ठीक है, तो इसको अटैक करवाओ इसके ऊपर, Cl को बाहर कर दो, तो पहले ये प्रोडक्ट क्या मिलेगा, ये प्रोडक्ट तो मुझे मिल गया, ये, ये आ गया भैया मेरा ए प्रोडक्ट। ए के अंदर डाला लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, अगर मैं इसके अंदर LAH डालता हूं तो क्या हो जाएगा, तो ये मेरा ketone है, और ketone को क्या करता है, ये ketone को रिड्यूस कर देगा किसके अंदर, टू डिग्री अल्कोहल के अंदर, तो ये बन गया मेरा प्रोडक्ट बी। तो this is A and that is B. I hope this is clear, ठीक है। ये हो गया आपका रिएक्शन। आगे पकड़ते हैं from benzene Friedel Craft acylation, ये हाइड्रोकार्बन्स में भी पड़ी है, ये आपने हेलोअल्केन्स में भी पढ़ी है, ये आपने अल्कोहल्स में भी पढ़ी है। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं क्या होता है इसके अंदर। आप जानते हैं अगर एल्यूमिनियम क्लोराइड क्या करता है, इस क्लोरीन को खा जाता है, तो मैं सीधा सीधा बोलता हूं तुम इसको याद रखो कि ये जो कंपाउंड है ना, यहां से मुझे ये इलेक्ट्रोफाइल मिलता है, और अगर मेरे पास ये इलेक्ट्रोफाइल आ गया, बेंजीन इसके ऊपर अटैक करेगा एंड आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा that will be this. ये आपका यहाँ पे प्रोडक्ट मिल गया। अगेन एक तरह से तुम्हें ketone मिल गया, ये एक तरह का ketone है ये, ठीक है। ये अगर यहाँ पे आर, एक छोटी सी चीज बता देता हूं, अगर आर आपका मिथाइल होता है, इसको हम लोग एसिटोफिनॉन बोलते हैं।
अगर आर आपका फिनाइल होता है तो इसको हम लोग बेंजोफिनॉन बोलते हैं। बस एक कॉमन नेम्स हैं, आपके काम आ जाएंगे कभी ना कभी, ठीक है। ये आपका कंपाउंड हो गया, that is from Friedel Crafts. तो I think that's all from here, ठीक है। इसका मैकेनिज्म दे रखा है, वही चीज है। अगर आपको देखना है, क्लोरीन ने अटैक करा तो ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हुआ, इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर इसका अटैक हुआ, वही मैंने बता दिया ऑलरेडी। तो that is all about this. अब बात करते हैं इसकी केमिकल नेचर की। अभी तक जो हमने पढ़ा that was MOP, methods of preparation, बहुत सारे पढ़ने पड़े हैं क्योंकि बहुत सारे रिएक्शंस हैं। सिमिलरली इसकी केमिकल नेचर की बात है, बहुत ही सारी केमिकल रिएक्शंस हमें पढ़नी है इसके अंदर। पहली बात ये कि ये किस तरह के रिएक्शन शो करता है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो type of reaction they are going to show. तो एक काम करते हैं, देखो यार इसमें ना क्या होता है, अब की बारी आपका न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है। सबसे पहले ये जो है this is called carbonyl carbon, ये जो है ना इसको बोलते हैं कार्बोनिल कार्बन। अब ये कार्बोनिल कार्बन पे ऑक्सीजन लगा इसके ऊपर, तो ऑक्सीजन बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो वो इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ पुश करता है। तो यहां पे क्या होता है, इस ऑक्सीजन पे बहुत सारा नेगेटिव चार्ज होता है, जिसकी वजह से इस कार्बन पे बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज होगा। तो जो कार्बोनिल कार्बन होता है उस पे पॉजिटिव चार्ज बहुत ज्यादा है, तो उस पॉजिटिव चार्ज को कौन अट्रैक्ट करेगा भाई, ये न्यूक्लियोफाइल अट्रैक्ट होगा ना उसकी तरफ, पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है। तो ये क्या करेगा न्यूक्लियोफाइल, ये इसके ऊपर जाके अटैक करेगा और उससे क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड मेरा ब्रेक हो जाएगा। तो यहां पे क्या मिलेगा, यहां पे मुझे कुछ ऐसा दिखेगा सिस्टम, देखना भाई ये आ गया, इधर H था, इधर हमारा ये न्यूक्लियोफाइल लग गया। फिर क्या होगा, फिर इसके ऊपर कोई ना कोई इलेक्ट्रोफाइल आपका आके अटैक करेगा, मतलब की बार इलेक्ट्रोफिलिक अटैक होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अब ये नेगेटिव चार्ज, ऑक्सीजन में नेगेटिव चार्ज है ना, तो ये अब क्या करेगा, इलेक्ट्रोफाइल पे अटैक करेगा and the final product you are going to get is this. ये देखना भाई, this is the final product. तो मतलब क्या हुआ, मतलब आपने यहां पे क्या करा, एक पाई बॉन्ड, एक pi bond break, pi bond को ब्रेक करा और आपने क्या कर दिया, एक ये सिग्मा बॉन्ड जोड़ दिया, एक सिग्मा बॉन्ड यहां है और एक सिग्मा बॉन्ड यहां है, टू सिग्मा बॉन्ड फॉर्म। आपने दो सिग्मा बॉन्ड को फॉर्म करा, एक पाई बॉन्ड तोड़ के दो सिग्मा बॉन्ड बन रहे, एक बॉन्ड तोड़ के दो बन-, बनेंगे भाई, जबरदस्त रिएक्शन। यस, पहली चीज ये। दूसरा, अटैक जो होता है वो कहां होता है, कार्बोनिल कार्बन पे होता है। अब दो चीजों का ध्यान रखना होता है क्योंकि क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, बहुत बार क्वेश्चन आया है कि इसका रिएक्टिविटी को कौन डिसाइड करेगा। पहली चीज को न्यूक्लियोफाइल को इस कार्बन तक पहुंचना है, भाई अगर मैंने यहाँ बड़े बड़े ग्रुप सेट कर दिए, मान लो यहाँ पे मैंने बल्कि सा ग्रुप लगा दिया, ये बहुत बड़ा ग्रुप है, मान लो यहाँ पे एच की जगह आर ग्रुप ही होता, तो क्या ये न्यूक्लियोफाइल वहाँ तक पहुँच पाता? नहीं पहुँच पाता। तो न्यूक्लियोफाइल अगर वहाँ तक पहुँच नहीं पाएगा तो रिएक्शन आपका हो नहीं पाएगा, और रिएक्शन अगर हो नहीं पाएगा तो काहे का फिर रिएक्टिविटी ना। तो आपको ध्यान रखना है कि न्यूक्लियोफाइल को कार्बोनिल कार्बन तक पहुँचना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे जो स्टेरिक हिंड्रेंस होनी चाहिए वो कम से कम होनी चाहिए। अगर भीड़ भाड़ ज्यादा करोगे रिएक्शन नहीं होगा, भीड़ भाड़ कम करोगे तो रिएक्शन आराम से हो जाएगा। Getting this? तो आपको रिएक्टिविटी जो होती है वो किस, कौन डिसाइड करेगा? स्टेरिक हिंड्रेंस कम है तो रिएक्टिविटी ज्यादा। तो एक चीज तो हो गई, जो रिएक्टिविटी ऑर्डर होएगा it is inversely proportional to steric hindrance. तो एक बात तो आपको ये याद रखनी है कि स्टेरिक हिंड्रेंस के ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। दूसरा, जितना आपका का, देखो इसको, ये न्यूक्लियोफाइल जो है, ये न्यूक्लियोफाइल इसके कार्बन के पास क्यों गया था? क्योंकि उस पर पॉजिटिव चार्ज था। अगर पॉजिटिव चार्ज ज्यादा रहेगा तो ज्यादा रिएक्शन होगा, अगर पॉजिटिव चार्ज कम रहेगा तो रिएक्शन कम होगा। बड़ी सीधी सी बात है, क्योंकि नेगेटिव था ये और ये इसकी तरफ तभी जाएगा जब उसके पास रिएक्शन होएगा, उसके पास पॉजिटिव चार्ज होगा। तो अब पॉजिटिव चार्ज की इंटेंसिटी, जितनी पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होएगा उतना रिएक्टिविटी ज्यादा। तो it is directly proportional to delta positive लिख देता हूँ on carbon, on carbonyl carbon ऐसे लिख देता हूँ। जितना कार्बोनिल कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है उतना रिएक्टिविटी ज्यादा होएगी। अब ये पॉजिटिव चार्ज वो डिपेंड करेगा कि ये आर ग्रुप कैसा है। अगर ये आर ग्रुप इसको इलेक्ट्रॉन्स दे रहा होगा, डोनेट कर रहा होगा, अगर इसने इलेक्ट्रॉन्स दे दिए तो ये कार्बन पॉजिटिव चार्ज स्टेबल हो जाएगा, तो रिएक्टिविटी घट जाएगी। वेयर एज अगर यही आर ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींच ले इससे तो ये और पॉजिटिव चार्ज खींचे हो जाएगा, रिएक्टिविटी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे तीसरा प्रोपोर्शनलिटी फैक्टर इस पे भी आता है कि आपका आर ग्रुप अगर होता है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप तो रिएक्टिविटी बढ़ जाती है क्योंकि वो पॉजिटिव चार्ज और ज्यादा कर देगा। और एक साथ में याद रखना, it is inversely proportional to electron donating group. अगर इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो पॉजिटिव चार्ज को स्टेबल कर देंगे, वो रिएक्टिविटी घटा देती है। अब ये है सारे का सारा कॉन्सेप्ट, ठीक है, रिएक्टिविटी हो गया। अच्छा, इस पूरे रिएक्शन को ना हम लोग बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे एडिशन हो रहा है, एडिशन हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल्स ऐड हो रहे हैं, कौन सा पहले ऐड हुआ? न्यूक्लियोफाइल। इसीलिए इस पूरे को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। इसको बोला जाता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन।
इसको शॉर्ट में लिखा जाता है एन ए आर, नार, ठीक है। तो ये जो भी आपने डिस्कशन करा ये आपने नार का करा, ठीक है भैया, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की reactivity. I hope this is clear. तो ये सब पॉइंट्स यहाँ लिखे हैं। Aldehyde ketone undergo nucleophilic addition reaction at carbonyl group, attack of nucleophile is the rate determining step. मतलब ये जो पहला स्टेप है ये आपका स्लो स्टेप होता है, इसी को बोलते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। सारे रेट्स इसी से डिसाइड होंगे। ऑब्वियसली बात है न्यूक्लियोफाइल को वहां तक पहुंचने में बहुत मुश्किल आती है। और ये सब फैक्टर जो मैंने तुम्हें पढ़ा दिए ये सब लिखे हैं, steric hindrance, positive charge, electron withdrawing, electron donating, ठीक है, ये सब चीजें यहाँ पे मिल जाएंगी आपको। चलो आगे बढ़ते हैं, अब एक कुछ क्वेश्चंस करते हैं इसके ऊपर, इससे क्लैरिटी और आ जाएगी। जो अभी अभी चीजें मैंने बोली, लेट्स यूज देम। पहला है aldehyde ketone, इसमें कौन ज्यादा अच्छा रिएक्शन करेगा? भाई दो बातें, aldehyde में ये है आपका plus I group, plus I group है, अगर ये प्लस आई ग्रुप है तो ये एक इसको पॉजिटिव चार्ज को, जो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है उसको कम करेगा, पर इसके पास तो दो दो प्लस आई ग्रुप है, ये तो और ज्यादा बर्बाद करेंगे। तो ketone जो है वो पॉजिटिव चार्ज को क्या कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज को स्टेबल कर रहा है, तो इसके ऊपर नेगेटिव न्यूक्लियोफाइल आके अटैक नहीं कर पाएगा। ये स्टेबल तो कर रहा है पर कम कर रहा है, ठीक है, एक चीज। अच्छा, और यहां पे ये है bulky, this is bulky group, R group को बल्की मानते हैं, ये आपका छोटू ग्रुप है, पर यहां पे ये भी बल्की ग्रुप है और ये भी बल्की ग्रुप है, तो दो दो बल्की ग्रुप हो गए। जब दो दो बल्की ग्रुप हो जाएंगे तो भाइयों बड़ी सीधी सी बात है, ये बंदा ज्यादा रिएक्टिव नहीं होगा, क्योंकि बल्कीनेस कम चाहिए और पॉजिटिव चार्ज ज्यादा चाहिए। तो हर एक aldehyde हर एक ketone से ज्यादा नार दिखाता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, तो रिएक्टिविटी aldehydes की ज्यादा होगी ketone से। I hope this is clear. Yes, आगे बढ़ते हैं। Next is aliphatic aldehyde and aromatic aldehyde. करो भाई इसको ट्राई जल्दी से। कर लिया भाई ये क्वेश्चन, क्या विचार है? तो एलिफेटिक aldehyde और एरोमेटिक में क्या करें भाई? देखो इस तरफ से तो ग्रुप सेम ही लग रहा है सब कुछ, मुझे बस ये देखना है कि इस कार्ब, ये कार्बन क्या करेगा यार, ये कार्बन आपको प्लस आई से इलेक्ट्रॉन देगा इसको, तो पॉजिटिव चार्ज थोड़ा सा कम तो करेगा, ठीक है। बट अगर मैं यहां बात करूं तो ये बेंजीन जो है ये क्या करेगा, ये तो रेजोनेंस इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, वो तो और स्ट्रांग होता है, तो यहां पे तो पॉजिटिव चार्ज और भी कम हो जाएगा। तो अगर मेरे पास एलिफेटिक है और एरोमेटिक है तो मुझे लगता है ऊपर से बल्कि ग्रुप भी है, तो ये क्या हो जाएगा, अब की बारी जो एलिफेटिक aldehyde होगा वो एरोमेटिक से क्या होगा, ज्यादा स्ट्रांग होगा, मतलब उसकी रिएक्टिविटी ज्यादा रहेगी, ठीक है। अच्छा अब एक काम करते हैं, ये सब अगर आपने कर लिया है तो एक पूरे का पूरा फ्लो सेट कर दें। देखो भाई I think यहाँ पे दोनों हाइड्रोजन है तो इसका तो ऑब्वियसली सबसे ज्यादा रहेगा, यहाँ पे एक मिथाइल है इसका थोड़ा कम रिएक्टिविटी होगी, यहाँ पे क्या है, ये आपका, ये दोनों क्या थे, ये आपके एलिफेटिक थे, एलिफेटिक का ज्यादा होता है किससे, एरोमेटिक से। ये तो आपने अभी अभी बता दिया सर हमें, तो यहां तक तो क्लियर हो गया। आगे ये सारे ketones हैं, ठीक है, ये सारे के सारे क्या थे, ketones. तो ये कि देखो जरा, ये छोटू ketone, यहाँ पे प्लस आई प्लस आई आ रहा है, यहाँ आपका रेजोनेंस आ रहा है, यहाँ दोनों तरफ रेजोनेंस आ रही है। तो मुझे लगता है ऑर्डर तो यही रहेगा, और क्योंकि ये सारे के सारे ketones हैं तो हर एक aldehyde ketone से तो ज्यादा ही होएगा। यस, तो ये आपका नेट ऑर्डर रहेगा towards NAR, that is nucleophilic addition reactions. अब ध्यान रखना है, इसमें से कहीं से भी पूछ सकता था वो, तो ये क्वेश्चंस आए हैं बार बार, इनको थोड़ा सा इंपॉर्टेंस दे दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जैसे क्वेश्चन ये कर लेते हैं, इसमें क्या आ रहा है, इसमें आपका सब कुछ सेम है ग्रुप, इधर लगा रखा है हम लोगों ने एक माइनस एम ग्रुप, इधर लगा रखा है हम लोगों ने एक plus H plus I effect दे रही, ठीक है, और इधर क्या लगा रहा है, इधर तो भैया ये आपका प्लस एम ग्रुप है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, हमने पढ़ रखा है कि इलेक्ट्रॉन ये क्या है, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ये भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, लेकिन ये क्या है, ये बहुत स्ट्रांग है। तो हमें क्या चाहिए, हमें विड्रॉइंग ग्रुप चाहिए होते हैं तो रिएक्टिविटी बढ़ती है। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव ये होगा, फिर ये और फिर ये। This is the reactivity order. तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके बनते हैं, इनको थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ एडिशन रिएक्शंस। आपके पास जो आपका aldehyde ketone आते हैं, अब इसके अंदर अगर आप कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन देखोगे, ये क्या है, एक सिग्मा एक सिग्मा एक सिग्मा, तो I think this carbon is sp2 hybridised, है ना। और अगर ये sp2 hybridised है तो यार होता क्या है, ये एक्चुअल में ना आपका प्लेनर होता है। तो this is the planar structure. देखो भाई, ये आपका प्लेनर है, प्लेनर समझते हो, this is planar. तो प्लेनर होने का मतलब है कि ये प्रॉपर फ्लैट है। तो अटैक अगर न्यूक्लियोफाइल को करना है, अगर न्यूक्लियोफाइल को अटैक करना है तो वो ऊपर से भी अटैक कर सकता है, वो नीचे से भी अटैक कर सकता है। तो ये जो कार्बोनिल कार्बन होगा, इसको आप न्यूक्लियोफाइल यहां से फ्रंट साइड अटैक भी कर सकता है, दोनों पॉसिबिलिटीज है। आपका फ्रंट साइड, ये हो गया बैक साइड, और ये हो गया आपका फ्रंट साइड। दोनों पॉसिबिलिटीज हैं कि आपके पास फ्रंट साइड अटैक भी हो जाए, बैक साइड अटैक भी हो जाए। अगर आपके तो अगर दो पॉसिबिलिटीज हैं तो दो स्ट्रक्चर बनेंगे। एक बार देख लो, न्यूक्लियोफाइल बैक से आया तो इधर ऐसे एक ऑप्शन है, न्यूक्लियोफाइल इधर से आएगा तो एक ऑप्शन है। तो दोनों पॉसिबिलिटीज है, क्योंकि प्लेनर है आपका, this is planar, तो ये आपका प्लेनर फॉर्म है। तो प्लेनर फॉर्म के चक्कर में हम लोग बोलते हैं ऑलमोस्ट 50-50 बनते हैं। तो 50% आपका ये फॉर्म बन जाएगी, 50% आपकी ये फॉर्म बन जाएगी। तो समझ रहे हो कि आपको कुछ ऐसा पढ़ा था हमने एस एन वन रिएक्शन में भी ऐसी कुछ हरकत करी थी, है ना। तो वही वाली बात है, प्लेनर है तो दोनों तरफ से बराबर अटैक आपका होएगा। तो this is your stereochemistry, since it is planar तो it is equally attack from both the sides, ठीक है। अब बात करते हैं इसके केमिकल रिएक्शंस की।
अगेन नंबर ऑफ रिएक्शंस है इसके अंदर, तो वन बाय वन हमें देखने पड़ेंगे रिएक्शंस क्या क्या हैं। पहले बात करेंगे चार्ज एंड अनचार्ज, दो तरह के हमारे को देखने हैं, चार्ज और अनचार्ज न्यूक्लियोफाइल्स है। मैं पहले पढ़ाता हूं आपको चार्ज न्यूक्लियोफाइल्स, उसके अंदर पहले आता है हमारे पास साइनाइड, फिर आता है हमारे पास बाइसल्फाइड। इनको हमें देखना है। साइनाइड्स की बात करें तो अपन, ये है आपके पास aldehyde ketone, आप ले ले लेंगे यहाँ पे, तो ये हमारे पास है। आपके पास क्या है इसके अंदर, आप एच सी एन अगर आप डालते हो, अब इंपॉर्टेंट है aldehyde ketones की, ketone भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपके पास एच सी एन है, रिएक्शन तो आपको मिल ही जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। होगा क्या, आपने इसको ऐसे सोचो, जितने भी ये रिएक्शंस होंगे, जितने भी ये रिएक्शंस है, एक तरीका है इनको निकालने का। आप इसको क्या मानो, ये पॉजिटिव होता है तो ये आप इसको सिंगल बॉन्ड है, ये पॉजिटिव है, ये आपका नेगेटिव है। एच में क्या है, ये प्लस है, ये साइनाइड माइनस, तो साइनाइड माइनस इसके साथ आ जाएगा, H plus इसके साथ आ जाएगा। तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा यहाँ पे, प्रोडक्ट आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, दिस इज द प्रोडक्ट, ये OH, ये आ गया CN, ठीक है, ये आ गया। सेम ही प्रोडक्ट सब में मिलना है, सब में सेम प्रोडक्ट मिलना है, बट ये जो रिएक्शन होता है it is very slow, slow reaction है ये, ठीक है। इसको बोलते हैं cyanohydrin, this is called cyanohydrin. यार ये रिएक्शन ना काफी स्लो होता है क्योंकि HCN is a weak acid, very weak acid, ठीक है। ये रिएक्शन एक तरह से बहुत वीक होता है, ये बहुत ही वीक एसिड है, तो बहुत ही कम रिएक्शन निकलता है इसमें से। तो अपना क्या करते हैं, इसकी रिएक्टिविटी बढ़ाने के लिए आप इसको किसी बेस के साथ डाल देते हो या फिर आपकी इसके साथ सॉल्ट डाल देते हो। ये सॉल्ट डालता है, acid, weak acid plus its salt, इसको याद है क्या बोलते थे, बफर सोल्यूशन। तो या तो आप कोई बफर सोल्यूशन डालो या आप किसी बेस के साथ डाल दो इसको। दोनों केसेस में आपका साइनाइड की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बहुत बढ़ जाती है। तो प्रोडक्ट सेम ही है, यहां भी वही मिलेगा, यहां भी वही मिलेगा, बट यहां आपको बहुत ही फास्ट एंड तो बहुत एक्स्ट्रा अमाउंट में रिएक्शन मिलेगा। तो HCN के साथ याद रखेंगे साइनोहाइड्रिन बनता है। बस इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो ये आपका साइनोहाइड्रिन है, ये अगर सिर्फ HCN दोगे तो बहुत कम अमाउंट में मिलता है और बहुत स्लो रिएक्शन है, अदरवाइज रिएक्शन आप फास्ट करा सकते हो, ठीक है। वही लिखा है it reacts very slowly with aldehyde और ketone. यस, हम लोग रिएक्टिविटी इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे, या तो अल्कली डाल दो या फिर आप कोई बफर सोल्यूशन इसका बना दो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं reaction with sodium bisulphite. Sodium bisulphite कैसा है, मैं आपको स्ट्रक्चर दिखा देता हूं। ये आपका सोडियम प्लस हो गया, ये आपका पूरा नेगेटिव हो गया, ये कुछ ऐसा दिखता है। देखो भाई, ये हमारे पास आ गया और ये हमारा स्ट्रक्चर है। This is the bisulphite ion. ये जो बाइसल्फाइट आयन होता है, this is a bulky nucleophile.
बल्कि न्यूक्लियोफाइल। तो भाई अगर ये बल्कि न्यूक्लियोफाइल है तो इस भैया के हैं नखरे बहुत सारे, नखरे हैं कुछ ज्यादा, और अगर नखरे ज्यादा हैं तो ये सबके साथ रिएक्शन नहीं करता। किसके साथ करेगा? आप ये aldehyde के साथ रिएक्शन कर सकता है, ये ketone के साथ कर सकता है जिसमें कीटोमिथाइल ग्रुप है, मतलब आपके पास ketone में एक तरफ क्या होना चाहिए, सी एच थ्री, इसको बोलते हैं ketomethyl, this is ketomethyl group, ये वाला कीटोमिथाइल होता है। तो ये आपको ऐसा ketone चाहिए। और दूसरी तरफ, दूसरी तरफ आर ग्रुप जो होना चाहिए ना, ये भी सुन लो, पीएच नहीं होना चाहिए इधर, मतलब अगर ऐसा भी कुछ है तो ये भी रिएक्शन नहीं देगा। It should be aliphatic not aromatic, लिखा भी है मैंने, ये एलिफेटिक होना चाहिए, क्योंकि ये पीएच क्या होता है, ये स्टेबल कर देता है बहुत आपका पॉजिटिव चार्ज, तो रिएक्शन नहीं होगा। नखरे बहुत है भाई के पहले से, ठीक है, एक तो आ, आ नहीं पाएगा वहां तक, पीएच भी बड़ा ग्रुप, ये भी बड़ा ग्रुप, तो रिएक्शन ही नहीं कर पाता। तो ketone के साथ रिएक्शन कौन सा करेगा, जहां पे बल्कीनेस कम हो। और तीसरा क्या है, साइक्लिक ketone. साइक्लिक ketones मतलब कुछ इस तरह के, इनके साथ भी रिएक्शन कर जाता है ये। तो कोई भी aldehyde के साथ रिएक्शन हो जाएगा, साथ ही साथ ketone के साथ नखरे हैं, एल जिसके पास कीटोमिथाइल ग्रुप है, सी एच थ्री ग्रुप लगे हो एक तरफ, उनके साथ रिएक्शन हो जाएगा, या फिर साइक्लिक ketone के साथ हो जाएगा। इसके अलावा किसी भी ketone के साथ इसका रिएक्शन नहीं होता है, ठीक है, ये हो गया। तो अच्छा, इसका प्रोडक्ट कैसे लिखना है यार, इसका प्रोडक्ट लिखने का तरीका मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं। आप क्या करो, आप ये इसको ना H अलग करो, H positive अलग कर लो इसमें से, और बाकी ऐसे लिखोगे SO3, ये आ गया आपका साथ में Na, ठीक है, ये आपका ये प्रोडक्ट, इस पूरे को नेगेटिव मानते हैं। फिर वही वाली बात, इसको कैसे मानेंगे हम लोग, ये पूरे का हमने बॉन्ड तोड़ा, इसका एक बॉन्ड तोड़ दो, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो कौन किसके साथ जाएगा, ये मेरे पास आ गया O के साथ H चला गया, और इधर क्या आ जाएगा SO3Na, बस ये आपका प्रोडक्ट है। प्रोडक्ट जनरेट करने का तरीका तो बड़ा डायरेक्ट है, ठीक है, प्रोडक्ट तो आपको मिल जाएगा, बट यस आपको देखना कौन किसके साथ रिएक्शन कर सकता है। तो अटैक टेक्स प्लेस, अच्छा अटैक हमने सल्फर के साथ क्यों करा, क्योंकि जो सल्फर होता है it is a better nucleophile than oxygen, क्योंकि स्ट्रक्चर देखा ना आपने, यहां से भी अटैक हो सकता था, यहां से भी हो सकता था, पर अटैक कहां से होता है, अटैक हमेशा सल्फर से होता है, ऑक्सीजन से नहीं होता, क्योंकि सल्फर आपका बेटर न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट is uncharged nucleophile. अब अनचार्ज न्यूक्लियोफाइल में हमारे पास दो आते हैं, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। ऑक्सीजन में हमें जो रिएक्शन देखना है वो देखना है विद अल्कोहल, और नाइट्रोजन में जो रिएक्शन देखना है उसके डेरिवेटिव्स का है, वो हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं, that is इस तरह से लिखा जाता है, नाइट्रोजन अमोनिया एंड डेरिवेटिव्स, इस तरह से हम लोग लिख देते हैं। तो ये रिएक्शंस हमें देखने हैं। सबसे पहले अगर मैं अल्कोहल के साथ रिएक्शन देखता हूं, अब वन इक्विवेलेंट और टू इक्विवेलेंट में प्रोडक्ट लाने का तरीका अलग है। वन में कैसे लाओगे, वही जैसे अभी तक करते आ रहे थे, ये प्लस ये माइनस, ये क्या हो गया, ये माइनस ये प्लस, तो प्रोडक्ट तो I think ऐसे आ जाएगा। ये देखना भैया, सी इधर, सॉरी इसके साथ ओ, इधर आ गया एच, इधर आ गया ओ और इधर आ गया आर, ठीक है। अब एक चीज सुन लो, अगर यहाँ पे ये मैं एक साइड आर ले लेता हूं, एक साइड एच भी हो सकता है या फिर ये आर प्राइम हो सकता है, ये aldehyde भी हो सकता है और ये आपका ketone भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटीज हैं। अगर ये आपका aldehyde है, मैं दोनों अलग अलग कर देता हूं, ये aldehyde है और मेरे पास एक पॉसिबिलिटी ketone की ले लेता हूं, वो मेरे पास ये पॉसिबिलिटी थी, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है। अगर ये aldehyde होता तो इसको प्यार से बोलते हैं हेमी एसिटल, अगर ये ketone होता तो इसको प्यार से बोलते हैं हेमी कीटल, बस ये नाम है, ठीक है। अगर aldehyde होगा तो हेमी एसिटल, ketone होगा तो हेमी कीटल, बस इतना सा, ठीक है। अगला, अगर मैं टू इक्विवेलेंट्स देता हूं, टू इक्विवेलेंट्स को जनरेट करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। इसमें क्या होएगा, आपके पास मान लो ये मेरे पास कंपाउंड था, दिस इज द कंपाउंड, ठीक है, ऐसे ले लिया हमने, ये हमारा एच और आर प्राइम, ठीक है, कुछ भी आ गया। अब ध्यान से देखना, आपके पास ये आ गया R O H, R O H, ऐसे ही एक आर ओ एच इधर ले लो, आर ओ एच। आपने क्या करना है, इसमें से वाटर को हमें रिमूव करना है। वाटर आपका रिमूव हो गया, अगर वाटर रिमूव हो जाएगा तो इधर क्या आ गया ओ आर, इधर भी क्या आ गया ओ आर। तो ये आपके दो ऑप्शन ये हैं, दैट इज, एक बार aldehyde अलग कर रहा हूं, ये आ गया ओ आर, ये आ गया ओ आर, और ketone का अलग बना देता हूं, ये आ गया मेरे पास ketone का, दैट इज इधर आ गया ओ आर, इधर आ गया ओ आर। अगर मेरे पास aldehyde है और दोनों तरफ आपकी ईथर लिंकेज है, इसको बोलते हैं एसिटल, और अगर मेरे पास ketone आता है तो इसको बोलते हैं कीटल। तो सारा गेम इस पे डिपेंडेंट है कि अल्कोहल कितना दे रखा है। अगर वन इक्विवेलेंट देते हो तो aldehyde से बनता है हेमी एसिटल, अगर टू इक्विवेलेंट लेते हो तो बनता है एसिटल, अगर आप वन इक्विवेलेंट लेते हो ketone में तो हेमी कीटल, और टू इक्विवेलेंट लोगे तो कीटल। बस इतना इतना सा याद रखना। एसिटल जो होता है वो aldehydes के पार्ट है, ये आपका aldehyde से बनता है मामला और ये आपका ketone से बनता है, बस इतना सा गेम है इसमें, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास। अब बात करते हैं reaction with your nitrogen derivatives. इसका भी एक डायरेक्ट तरीका है, जो मैंने लिखवा रहा हूं उसको डायरेक्ट याद रखोगे सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। आपके पास क्या है, इस तरह से मैंने अब लिख दिया, जैसे कल को अगर ये ऐसा हो, देखो भाई अमोनिया, अमोनिया को कैसे लिखना आपको, एन एच टू और एच, ये आपका क्या हो गया अमोनिया हो गया, ठीक है। ऐसे मान लो वन डिग्री अमीन लेना है तो आप क्या करोगे, एन एच टू और साथ में यहाँ पे जो भी वन डिग्री है आर ग्रुप ले लेता हूं, ये आपका क्या हो गया वन डिग्री अमाइन हो गया। तो पॉइंट ये है कि आपको एन एच टू एक तरफ करना है, क्यों करना है, क्योंकि ये क्या हम करेंगे मिलके, ये मैं ऊपर लिख देता हूं, ये एन एच टू और ये जेड, आपको क्या करना है, आपको इनको यहां से पानी निकालना है। ये पानी निकल गया तो पीछे देखो क्या बचेगा, पीछे आपके पास ये एन और ये साथ में जेड, ये बन गया।
इस तरह से हमारे सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे और ये बहुत सारे हैं इसमें। अब बस गेम क्या है, गेम ये है कि आप इस Z को बदलते जाओ, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मुझे यहाँ पे रिएक्शन करना होता है, ये मान लो मुझे इसका रिएक्शन करना है अमोनिया के साथ, तो मैं क्या करूंगा, इसमें से पानी निकाल दूंगा, तो पीछे क्या बच जाएगा, पीछे मेरे पास ये कंपाउंड बच जाएगा। तो ये मैंने अमोनिया के साथ रिएक्शन कर दिया। ऐसे ही अगर मुझे यही रिएक्शन वन डिग्री अमीन के साथ करना है तो पानी निकाल के पीछे प्रोडक्ट क्या जनरेट कर दूंगा, पीछे प्रोडक्ट मैं ये जनरेट कर दूंगा। तो यही है, आपके इसके बहुत सारे कंपाउंड्स हैं। अब Z group बदलता जाएगा तो रिएक्शन बदलते जाएंगे। एक चीज ध्यान रखना, पीएच की रेंज होती है थ्री से फाइव के बीच में, जनरली फोर पॉइंट फाइव के आसपास हम लोग प्रेफर करते हैं सबसे ज्यादा, ठीक है। पीएच आपकी फोर पॉइंट फाइव के आसपास रहती है। या यहां से आप अमोनिया के जो डेरिवेटिव्स है उसके प्रोडक्ट बना सकते हो। एनसीईआरटी के अंदर इसका एक टेबल दे रखा है और इतने क्वेश्चन आ रखे हैं इसके ऊपर, इतने क्वेश्चन कि मैं बता नहीं सकता हूं। तो भर भर के क्वेश्चन है, लेट्स do them. ये टेबल आपका एनसीईआरटी का है, वही चीज जो अभी अभी मैंने बताई, वो Z group को अगर आप H लिखते हो, जैसे ये हमने एक केस करा, Z की जगह अगर H डालता हूं तो क्या बन जाएगा, तो ये अमोनिया हो जाएगा, वही लिखा है यहाँ पे, इसको अमोनिया बोलेंगे, तो ये प्रोडक्ट हमारा जनरेट होगा। देखो जरा, यही तो प्रोडक्ट जनरेट करा मैंने यहाँ पे, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं, एमीन, ठीक है। अब इसी तरह से ग्रुप रिप्लेस करते जाओ, जैसे मैंने आर ग्रुप करा, ये अगला भी करा ना, आर लाए तो आपको क्या मिलेगा, वन डिग्री अमीन है, तो ये आपका बनता है शिफ्ट बेस। देखो जरा यहाँ पे क्या आ गया, अमीन आ गया, इसको क्या बोलते हैं, शिफ्ट बेस या सब्स्टिट्यूटेड अमीन बोलते हैं। इसी तरह से अगर आप OH ग्रुप लेते हो, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सिल अमीन, और आपको मिलेगा ऑक्साइम। वही रिएक्शन वही है, ठीक है, जो आपको मैंने बता दी है। अगर NH2 लेते हो दोनों साइड तो वो हाइड्राजीन बन जाता है, प्रोडक्ट बनाओगे तो ये हाइड्राजोन, जीन का जोन बनता है, ये याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला, इसी में हाइड्राजीन में अगर आप एक H हटा के बेंजीन रिंग लाते हो, उसको बोलते हैं फिनाइल हाइड्राजीन, बनेगा फिनाइल हाइड्राजोन, ठीक है। ऐसे ही उसका सेकंड पोजीशन ये वन टू थ्री फोर, तो टू फोर डाई नाइट्रो ग्रुप लगा दिया, two four di nitro phenyl hydrazine, इसको शॉर्ट में बोलते हैं टू कॉमा फोर डीएनपी। अभी हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट रिएजेंट है ये, ये बना देगा two comma four di nitro phenyl hydrazone, ठीक है। और एक आता है आपके पास सेमी कार्बाजाइड, इसके अंदर ध्यान रखना आपके पास दो नाइट्रोजन है, एक यहाँ पे भी है, एक आपके पास, चलो मैं थोड़ा नेक्स्ट पेज पे डिस्कस करता हूँ। इसको सेमी कार्बाजाइड बोलते हैं, ये बनाता है सेमी कार्बाजोन। तो ये आपके कंपाउंड्स है, ये नाम ना इसके ये वाले याद रखने हैं, रीजन बीइंग इससे क्वेश्चन आया हुआ, सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो बनता है वो इससे टू फोर डीएनपी से बनता है। इसको भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा because ये एक बहुत ही प्रैक्टिकल रिएजेंट है। कैसे, देखो भाई, आपका टू फोर डीएनपी जो है ना, इसको बोला जाता है ब्रेडिज रिएजेंट। काम क्या करता है ये वो सुन लो। अगर आप कोई aldehyde में इसका रिएक्शन करवाओगे, रिएक्शन का तरीका बता दिया मैंने तुम्हें, तो ये देता है आपको रेड कलर। अगर आप इसको रिएक्ट करवाओगे एरोमेटिक aldehydes के साथ तब ये देगा येलो कलर, और अगर आप ketone के साथ रिएक्शन करवाओगे तो देगा ऑरेंज कलर।
मतलब आपको अगर प्रैक्टिकली बाहर से देखना है कि aldehyde है, एरोमेटिक aldehyde, ketone है, ये जो तीन है ना तमाशादीन, इन तीनों की मैं तुम्हें बताता हूं, बहुत सारे टेस्ट है हमारे पास, बहुत सारे। अभी टॉलेंट टेस्ट वगैरह करेंगे, फेलिंग टेस्ट वगैरह करेंगे, बट ये बड़ा प्रैक्टिकल तरीका है इसको निकालने का। सीधा एक रिएजेंट डाला, हीट करा, आंसर आ जाता है, ठीक है। कलर देखते ही आप बता सकते हो। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा कि कलर कौन सा किसके साथ बनता है, ठीक है। aldehyde के साथ रेड, ketone के साथ तुम्हारा ऑरेंज एंड एरोमेटिक के साथ येलो, बस ये याद रखना। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट is reduction reactions. अभी तक हमने ऑक्सीडेशन रिएक्शंस कर लिए सारे के सारे, ठीक है। अब बात करते हैं रिडक्शन रिएक्शंस की। दो तरह के हम लोग देखेंगे, एक आ जाएंगे कार्बोनिल टू आपके एल्केन्स, मतलब आपके पास कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं, उसको आपने सीधा एल्केन्स में कन्वर्ट कर लिया, थोड़ा जबरदस्त रिडक्शन है। एक आ जाती है कार्बोनिल से अल्कोहल्स तक, उतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं, थोड़े से वीक। तो ये थोड़े से स्ट्रॉन्ग रिएजेंट्स हैं, ये थोड़े स्ट्रॉन्ग वाली साइड पे हैं, ये थोड़े से वीक वाली साइड पे हैं। कौन से कौन से पढ़ने पड़ेंगे इसमें? स्ट्रॉन्ग में देखेंगे, एक आता है क्लेमेंशन रिडक्शन, एक आता है वुल्फ किश्नर रिडक्शन, एक आता है red phosphorus plus H I. It is super strong reagent, सबसे ज्यादा जबरदस्त है इनमें, ठीक है। पर चलो हमारे अभी रिएक्शन सिमिलर होंगे। और वीक वालों में कौन सा आएगा? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड आ गया, सोडियम बोरोहाइड्रेट आ गया, या हाइड्रोजन निकल आ गया, साथ में हीट कर दिया, या फिर आपके पास sodium amalgam in your ethanol, ये आपके आ गया। ये चार रिएजेंट्स हैं, इसका ध्यान रखेंगे कि ये सबका एक्शन सेम ही है। सीधी सी बात बताऊं, एक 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 करते एक एक करके रिएक्शन देख ही लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इनके कार्बोनिल टू एल्केन्स की। अगर आपके पास zinc in amalgam in concentrated HCl है, इसको बोलते हैं क्लीमेंशन रिडक्शन। अगर आपके पास zinc amalgam in concentrated HCl है, ये क्लीमेंशन रिडक्शन करता क्या है? आपका जो कार्बोनिल है इसको हटा के दो H लगा दो, बस प्रोडक्ट आ जाएगा। इसको हटा के दो H लगा दिए, मतलब कार्बोनिल जो आपके पास आ रहा है, कार्बोनिल कार्बन को, कार्बोनिल ऑक्सीजन को हटाकर आप दो हाइड्रोजन लगा दो, प्रोडक्ट बन जाएगा अपने आप, ठीक है। सिमिलरली वुल्फ किश्नर, इसमें क्या होगा, हाइड्राजीन है, उसके साथ आप इथाइलिन ग्लाइकोल लिखा हो सकता है, कोई भी बेस लिखा हो सकता है, इसको बोलते हैं वुल्फ किश्नर रिडक्शन। ये बेसिक मीडियम में होता है, ये एसिडिक मीडियम में होता है, इतना अंतर है इनके अंदर। प्रोडक्ट सेम ही बनना है यहाँ पे भी, यहाँ भी आपको क्या मिलेगा, सेम चीज मिलेगी जैसे वहां पे मिल रही है, ठीक है। और red phosphorus H I super जबरदस्त, ये भी आपको प्रोडक्ट तो यहाँ पे वही देगा, सेम ही देगा, मतलब आपको कार्बोनिल कार्बन को हटा के क्या करना है, दो हाइड्रोजन जनरेट करने हैं, ये डायरेक्ट एल्केन्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। ये तीन मेथड से आप डायरेक्ट कर सकते हो। बात आ जाती है कि अगर मुझे नहीं करना इतना स्ट्रॉन्ग, थोड़ा सा माइल्ड करना है, तो ये वाले रिएक्शन कर चुके हैं, lithium aluminium hydride, sodium borohydride, hydrogen nickel, या फिर सोडियम अमलगम के साथ इथेनॉल। और वही इसको बोलते हैं बोलेवॉट ब्लैंक रिडक्शन। सबके अंदर, चाहे चारों में कुछ भी कर लो, सबसे आपको प्रोडक्ट यही मिलना है, This is what you are going to get. मतलब अब की बारी आप अल्कोहल तक ही कर रहे हो, अल्कोहल को फर्दर आप रिड्यूस नहीं कर रहे, ठीक है, अल्कोहल तक ही जाता है। तो अगर मुझे कार्बोनिल कंपाउंड से, कार्बोनिल से अल्कोहल तक जाना है तो आप इनमें से कोई मतलब एजेंट ले सकते हो। अगर बहुत जबरदस्त करना है, अल्कोहल भी उड़ा देना है, तो आपके पास ये रिएजेंट्स हैं, ठीक है। करते हैं इसके अंदर, जैसे ये मेरे को क्वेश्चन करना है तो क्या होएगा, आपके पास आ गया जिंक अमलगम, ये I think strong reducing agent है, स्ट्रॉन्ग एजेंट आ गई, ये आपका सोडियम है, ये ऑन द माइल्डर साइड है, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये तो पूरे का पूरा इसको उड़ा देगा, ये पूरा ऑक्सीजन हटा दो तो क्या बन जाएगा, ये आपका यहाँ पे आ जाएगा सी, इधर H2 और एक H पहले से है तो CH3 बन गया। अच्छा नीचे भी था, इसको भी हटा के H लगा दो तो ये तो आपका ऐसे ही हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा। ये हो गया फर्स्ट वाले केस में। अच्छा सोडियम बोरोहाइड्रेट ये माइल्ड है, तो ये आपका ऑक्सीजन मतलब आपका ये क्या है, ये आपका ग्रुप देखो कौन से है, तो this is aldehyde, this is aldehyde, और ये क्या है, ये मेरे पास ketone है। तो ये क्या करता था, याद है, aldehyde को वन डिग्री के अंदर कन्वर्ट करेगा, तो ये ऐसा कुछ दिखेगा। aldehyde जो मेरा है उसको वन डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट करेगा और ketone को किसमें करेगा, टू डिग्री अल्कोहल में। तो वन डिग्री एंड टू डिग्री, ये हमारा रिजल्ट आ गया। तो इस तरह से आप इनकी डिफरेंशिएशन कर सकते हो, ठीक है। आगे नेक्स्ट इज ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। तीन तरह के ऑक्सीडेशन रिएक्शंस आ रहे हैं, टॉलेंस, फेलिंग्स, बेनेडिक्ट। टॉलन क्या होती है, ये तीनों टेस्ट होना प्रैक्टिकल आइडेंटिफिकेशन टेस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली टॉलन से तो हजार क्वेश्चन आए हैं। टॉलन को हम लोग सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोलते हैं, this is also called silver mirror test. क्या है ये टेस्ट देखते हैं। सबसे पहले रिएजेंट क्या होता है, AgNO3 plus ammonium hydroxide ऐसे भी दिया जा सकता है, या फिर डायरेक्ट उसका कॉम्प्लेक्स स्टेट में आपको दे देगा, क्योंकि मिलके ये क्या बनाते हैं, ये कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, सिल्वर अमोनाइट अमोनियम का कॉम्प्लेक्स। दोनों में से कुछ भी दे रखा हो, that is Tollens reagent. दिमाग में रखना है इसके अंदर पूरे तमाशदीने में से इन द एंड काम की चीज जो होती है ना वो आपका, वो आपका एक्चुअली Ag2O है। कई बार इसको ऐसे भी लिख देता है, या फिर कई बार वो सीधा सीधा सिल्वर प्लस इन अमोनिया भी लिख सकता है, ऐसे इन हाइड्रोक्साइड ऐसी कंडीशन में भी लिख सकता है। मतलब उसका मर्जी है, वो इनमें से कुछ भी रूप सिलेक्ट कर सकता है। आपको दिमाग में रखना है टॉलन के अंदर Ag होता है प्लस वन स्टेट में, ठीक है, सिल्वर प्लस वन स्टेट में। करता क्या है, आपके पास एक aldehyde रिएक्शन aldehyde के साथ होगा, aldehyde को ये बंदा कन्वर्ट करता है कार्बोक्सिलिक सॉल्ट में, कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट में। मतलब क्या कर दिया इसने, ऑक्सीडाइज कर दिया। तो अगर सिल्वर प्लस वन से अगर इसको ऑक्सीडाइज करा, ये अगर ऑक्सीडाइज होगा तो दूसरा बंदा क्या करेगा, दूसरे बंदे की रिडक्शन होगी। तो सिल्वर जो है वो आपका रिड्यूस हो जाता है, उसकी रिडक्शन हो जाती है, प्लस वन से वो जीरो स्टेट में चला जाता है। और यही जो सिल्वर है, इसी की वजह से हम लोग क्या बोलते हैं, ये होता है आपका सिल्वर in appearance. तो जब आप टेस्ट करते हो ना, इसका टेस्ट करने जाते हो तो वो जो टेस्ट ट्यूब होती है वो उसका क्या हो जाता है, उसका ना नीचे से सिल्वर अपीयरेंस आने लग जाती है, यहाँ पे ऐसे सिल्वर अपीयरेंस आने लग जाती है, ठीक है। I think visible नहीं होगा, अगर है तो सही है। ये सिल्वर अपीयरेंस आ जाती है, इसीलिए इसको बोलते हैं सिल्वर मिरर टेस्ट। वो सिल्वर चिपक जाता है। तो अगर आपका aldehyde होगा और उसमें आपने टॉलेंस रिएजेंट डाला और सिल्वर मिरर बन गया, मतलब तुम्हारा टॉलेंस टेस्ट पॉजिटिव है, that is aldehyde आपका वहां पे होगा, ठीक है। अब पॉइंट आ जाता है कि कौन ये रिएक्शन देगा कौन नहीं देगा। तो aldehyde जो होते हैं वो देते हैं, एरोमेटिक aldehyde भी ये देते हैं, ketone ये रिएक्शन नहीं देते। ये याद रखने वाली चीज है कि कौन देगा, aldehydes देंगे, ketone नहीं देंगे, ठीक है। अगला, अगला आता है फेलिंग सोल्यूशन। ये एक्चुअली जो फेलिंग्स रिएजेंट है दो पार्ट से बनता है। एक होता है जिसको बोलते हैं Fehling solution A, that is copper sulphate, ये मेन रिएजेंट होता है। इसके साथ एक चीज डाली जाती है फेलिंग सोल्यूशन भी, जिसको क्या बोलते हैं, जो कि होता है प्रिजर्वेटिव, ठीक है। वो यहाँ पे कौन सा लेते हैं, वो हम लोग लेते हैं रोशेल सॉल्ट। बेसिकली क्या है, ये हमारे पास होता है सोडियम, ये है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, यहाँ पे लिखा नहीं है, इसको बोलते हैं सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, ये होता है रोशेल सॉल्ट। ये स्ट्रक्चर है, not that important. Basically काम क्या है, वो कॉपर प्लस टू के अंदर, ये जो कॉपर प्लस टू होता है ना यार, ये बड़ा अनस्टेबल होता है, इसको ये जो फेलिंग सोल्यूशन बी होता है ना वो स्टेबलाइज करके रखता है। तुम्हें ये स्ट्रक्चर याद नहीं करना, तुम्हें बस ये याद रखना कि इसको रोशेल सॉल्ट बोलते हैं या सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट बोलते हैं। इन दोनों से मिलके बनता है हमारा फेलिंग रिएजेंट। ये पूरे में से, इस पूरे तमाशा से आपको याद रखना है कॉपर प्लस टू तुम्हें चाहिए होता है, ये हमारा काम का काम रिएजेंट, ये कॉपर प्लस टू मिलता है, तो ये कॉपर प्लस टू रिएक्शन करेगा और कन्वर्ट हो जाता है कॉपर प्लस वन में। तो ये रिएक्शन दिखा देता हूं, रिएक्शन क्या है, कॉपर प्लस टू जो कि ब्लू कलर का होता है वो कन्वर्ट हो जाता है कॉपर प्लस वन में जो कि रेड कलर का होता है, और यही रेड प्रेसिपिटेट हमें दिख जाता है, ये प्रेसिपिटेट होता है, इसी से हमें पता लग जाता है। मतलब पीछे अगर रेड कलर बच जाता है तो तुम समझ जाना तुम्हारा फेलिंग टेस्ट पॉजिटिव है। कौन है यही रिएक्टिंग स्पीसीज, मतलब ये this is not reacting species, reacting species आपकी कॉपर ऑक्साइड की है, ये कॉपर ऑक्साइड था ना, कॉपर ऑक्साइड लिख सकते हो, कॉपर प्लस टू बेसिकली, हाँ ठीक है, ये भी लिख सकते हो। कॉपर प्लस टू आपका काम का बंदा है, ये जो है ये कन्वर्ट हो जाता है प्लस वन में, तब रिएक्शन हो जाता है। फिर वही वाली बात, इसमें क्या करा आपने, ये मैंने aldehyde लिया, अब ध्यान रखना सिर्फ aldehyde देते हैं रिएक्शन, और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक सॉल्ट में। तो ये क्या हो गया, अगेन ऑक्सीडाइज हो गया, यस। तो यहां से आपकी ऑक्सीडेशन हुई, अगर ये ऑक्सीडेशन हो रही है तो कॉपर प्लस टू किसमें जाएगा, कॉपर प्लस वन में, उसका रिडक्शन हो रहा है। और ये जो होता है तमाशा, ये आपका होता है रेड कलर का, this is red colour, इसी से हमें पता लग जाता है कि हाँ भाई टेस्ट पॉजिटिव हो गया है। तो कौन कौन देगा, सिर्फ आपको aldehyde देता है, एरोमेटिक aldehyde भी ये टेस्ट नहीं देता, ketone भी ये टेस्ट आपको नहीं देता। और अगर आपको फेलिंग टेस्ट क्लियर हो गया है जो फेलिंग के अंदर होता है एज it is same होता है बेनेडिक्ट के अंदर, कोई खास फर्क नहीं है, बस इतना अंतर है, ए, सॉल्यूशन ए तो सेम ही है, सॉल्यूशन बी में ना अब सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट की जगह पे लेते हैं सिट्रेट, अब बस उसका प्रिजर्वेटिव बदलता है, वो पहले टार्ट्रेट था अब ये सिट्रेट है, स्ट्रक्चर ये है, नॉट दैट इंपॉर्टेंट। बात करते हैं इसके अंदर की रिएक्शन, आई थिंक ये सब तो चीजें सेम ही है फिर, एज इट इज सब कुछ सेम है, क्योंकि प्रिजर्वेटिव बदला ना, रीजेंट तो वही है कॉपर सल्फेट, तो कॉपर प्लस टू से प्लस वन में जाता है, अगेन रेड कलर देगा, आ, वही रिएक्शन है, aldehyde को ये एसिड में कन्वर्ट कर देता है, एसिड सॉल्ट में। आ, कौन कौन देगा, सेम हरकत, आपके पास aldehyde देगा, एरोमेटिक aldehyde नहीं देगा, ketone ये रिएक्शन नहीं देगा। तो that is all about your Benedict solution, मतलब ये सेम ही है, बेनेडिक्ट और फेलिंग को अलग करने की जरूरत नहीं है, सेम ही है बंदे, बस प्रिजर्वेटिव बदलता है इनका, ठीक है। चलो फिर काम करें, क्वेश्चन आ रहा है कि इनमें से कौन रिएक्शन देगा कौन रिएक्शन नहीं देगा। आई थिंक ये कैसा है, एलिफेटिक aldehyde है, ठीक है, एलिफेटिक aldehyde है, टॉलन aldehyde टेस्ट देता है, फेलिंग भी देगा, बेनेडिक्ट भी देगा। ये कैसा है, एरोमेटिक है, एरोमेटिक में टॉलन तो दे देता है पर फेलिंग सोल्यूशन और बेनेडिक्ट सोल्यूशन ये टेस्ट आपको नहीं देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं कि कौन देगा पॉजिटिव टेस्ट, कौन देगा नेगेटिव टेस्ट, तो ये आप इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, अब बचते हैं लास्ट रिएक्शन, दो are special reactions, एक है हेलोफॉर्म, एक है एल्डोल, एक है कैनिजारो। इसके बाद हमारा टॉपिक हो जाएगा खत्म, ठीक है। थोड़ा पानी पीने दो। <clears throat> भाई पॉल्यूशन ने तो हालत खराब कर रखी है पूरे एनसीआर की, है ना। <clears throat> मतलब गला इतना दब चुका है, जा चुका है पूरे का पूरा, बट कोई नहीं, कंटिन्यू करते हैं। गर्म पानी पी लिया मैंने, तो चलो भाई चल, चलते हैं आगे। अब बात कर रहे हैं लास्ट पार्ट की, towards the reactions, that is haloform reactions और ये एल्डोल और कैनिजारो, ये थोड़े से इसके इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है, भर भर के सवाल बनते हैं इनसे। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। हेलोफॉर्म पहले पकड़ते हैं। हेलोफॉर्म क्या वाला है यार, देखो अगर मेरे पास C S C L three है तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म। अगर मेरे पास सी एच आई थ्री होगा तो इसको क्या बोलेंगे, आयोडोफॉर्म। अगर मेरे पास इसी तरह से अगर मैं पास जनरल हेलोजन लेता हूं तो उसको क्या बोलेंगे, हेलोफॉर्म। तो पहला सवाल तो यही बनता है कि आपका हेलोफॉर्म क्या बला है, तो haloform C X C H X three होता है, ठीक है। हम जनरली हेलोफॉर्म जो यूज करते हैं वो आपका ये वाला लेते हैं आयोडोफॉर्म। इसकी कुछ खास बात होती है, ये एक तो येलो कलर की पीपीटी छोड़ता है, दूसरा इसका मेल्टिंग पॉइंट 119 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, तो ये ज्यादा यूज होता है, ठीक है। क्लोरोफॉर्म भी कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बस फ्लोरिन नहीं कर सकते, मतलब फ्लोरिन को मत यूज करो, टूटता नहीं है रिएक्शन में, बट आप कोई भी इनमें से यूज कर सकते हो तीनों में बाकी। तो ये होता है हेलोफॉर्म। अब काम है, दो चीजें इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि हेलोफॉर्म के ना अंदर वेराइटी बहुत है।
कहां पे रिएक्शन हो सकता है और कौन कर सकता है। पहले तो रिएजेंट्स बहुत अलग अलग टाइप के हैं। आपका मेन रिएजेंट होता है हाइपोहेलाइड आयन, मतलब O के साथ हेलोजन, ऑक्सीजन के साथ हेलोजन, ऊपर एक नेगेटिव चार्ज, या फिर इसको ऐसे दे देगा सोडियम OCl minus, या फिर K plus OBr minus, कुछ भी दे सकता था, कुछ भी दे सकता था, ये सब एक ही बात है। मतलब आपको मेन जो रिएक्शन कर रहा है वो तुम्हारा वो हाइपोहेलाइड आयन कर रहा है। अब ये हाइपोहेलाइड आयन कई बार वो ऐसे दे देगा कि X2 मतलब आपका हेलोजन प्लस आपका अल्कली, इस रूप में सबसे ज्यादा दिखता है वैसे हमें, that is chlorine plus NaOH लिख देगा या ब्रोमीन प्लस KOH लिख देगा। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जब आप हेलोजन के अंदर अल्कली डालते हो, ये आपका पी ब्लॉक का ग्रुप 17 का रिएक्शन भी है, तो आपको क्या मिलता है, हेलाइड आयन मिलता है, प्लस आपको हाइपोहेलाइड आयन मिलता है, और आपका काम इस हाइपोहेलाइड से है, ठीक है, आपका मेन रिएजेंट यही है, और प्लस वाटर निकल तो उससे फर्क नहीं पड़ता, हमें ये हाइपोहेलाइड से है, वो देखो हाइपोहेलाइड आ गया। या फिर आपके पास CaOCl2 bleaching powder भी आपके पास है, उससे भी हो जाएगा रिएक्शन, ये बहुत कम यूज होता है। आपका ज्यादातर फोकस ये पहले दो के ऊपर होना चाहिए, इन्हीं में से कुछ दिखेगा तो ये आपका हेलोफॉर्म का रिएजेंट है, ठीक है। दूसरा सबस्ट्रेट क्या होगा, ये बड़े अलग वैरायटी है इसमें भाई। देखो मैंने पहले ही बताया था आपको क्या ढूंढना है, ये वाला मामले को बोलते हैं कीटो मिथाइल ग्रुप। आपको सारा फोकस करना है इस कीटो मिथाइल ग्रुप के ऊपर कि कीटो मिथाइल ग्रुप जो है ये कहां प्रेजेंट है, ये जहां दिख गया वहां रिएक्शन हो जाएगा। अच्छा, अब इसी कीटो मिथाइल ग्रुप को ना ये नीचे वाले आदमी भी ढूंढ लाते हैं। कैसे? हमारा जो रिएजेंट है वो है OH आयन, ठीक है, आपके पास बेसिक मीडियम है ना, बेसिक मीडियम है, तो बेसिक मीडियम में क्या होता है, यही जो आपका कंपाउंड है, देखते जाना बस, ये आपका क्या है, यही बंदा बेसिक मीडियम में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, कन्वर्ट हो जाता है आपके ऊपर वाले कंपाउंड के अंदर। मतलब ये भी क्या है, ये दिख अल्कोहल रहा है पर है इसके अंदर क्या है, इसके अंदर भी कीटोमिथाइल ग्रुप, तो आपका OH के प्रेजेंस में वो कन्वर्ट कर जाएगा। अच्छा, यही अगर हेलोजन की जगह पे एक्स आयन हो, मतलब हेलोजन हो, तो क्या हो जाएगा भाई, एक बात बताओ, OH आयन की प्रेजेंस में वो इसके ऊपर अटैक करके इसको बाहर नहीं कर देगा, तो यही ऊपर वाली चीज नहीं मिल जाएगी तुम्हें? हाँ सर, तो चाहे ये लिखा हो या ये लिखा हो, बात बराबर है, क्योंकि मीडियम तो बेसिक है। तो ये, ये और ये, ये तीनों सेम ही चीज है, बस तुम्हें अलग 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 तरह से रही है। अच्छा, एक ये भी होता है कि दो हेलोजन लग जाए, दो हेलोजन लग जाएंगे तो एक बात बताओ, OH की प्रेजेंस में क्या होएगा, दोनों के दोनों, याद आ रहा है, दोनों के दोनों रिप्लेस हो जाएंगे OH से, यस। और जब एक ही कार्बन पे दो OH लगते हैं तो क्या हो जाता है, उसके अंदर से H पानी निकल जाता है, पानी निकल जाएगा तो मुझे लगता है ये ऊपर वाली चीज बन जाएगी। तो क्या तुम देख रहे हो, कहने को एक दो तीन चार अलग अलग सबस्ट्रेट हैं, पर इन the end तो it is all keto methyl group. तो ये आपके हेलोफॉर्म के सबस्ट्रेट हो गए, ये आपके हेलोफॉर्म के रिएजेंट हो गए। तो अब रिएक्शन कैसे होता है, रिएक्शन करने का तरीका आपको मैं बता देता हूं, शॉर्टकट सीधा सीधा। आप क्या करो, आपके पास हेलोजन दिया आपको, प्लस आपको अल्कली दिया, ये है आपके पास। पहले हेलोजन को इस तरह से लिख लेंगे कि आपको क्या करना है, आपको ना यहां से आपका ये देखना चाहिए, यहां से आपका ये कंपाउंड बाहर निकालना है, मतलब ये आपका रिमूव कर देना आपने, ठीक है। आपने इसको क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है, कहीं ना कहीं पीछे क्या आ रहा है, एक्स एक्स एक्स, आप देख रहे हो, आपका एच को एक्स से रिप्लेस कर सकते हो, या इनको हटा भी सकते हो, आप हटा ही दो इसको, तो पीछे ये मिलेगा आपको आर सी ओ फिर सी, फिर ये तीन एक्स, तो एक्स थ्री आपका आ रहा है, प्लस जो भी आपके एच एक्स होंगे ये बाहर निकल जाएंगे, तीन बनेंगे बाहर निकल जाएंगे, इनसे लेना देना नहीं है। अब ये जो कंपाउंड है इसके साथ होएगी पीछे आपका NaOH, अगर मान लो NaOH है मेरे पास तो NaOH ये था हमारे पास, यस। अब आपको क्या करना है, यहां पे अब की बारी ये आपका NH plus अलग कर लो, ये NaO minus, इसको पूरे को अलग कर लो, ठीक है। और यहां से क्या करो, इसको ब्रेक करो, देखो भाई यहां से ऐसे ब्रेक होगा, मतलब H plus इधर चला जाएगा और O N A, O N A इधर आ जाएगा, ठीक है। तो क्या मिल रहा है मुझे, मुझे R C O O N A मिल रहा है यहाँ पे, यस, और साथ में क्या आ जाएगा, साथ में सी एच एक्स थ्री, जो कि आपका क्या हो गया, हेलोफॉर्म हो गया। तो इस तरह से आप शॉर्टकट से हेलोफॉर्म का रिजल्ट निकाल सकते हो। वैसे इसका मैकेनिज्म बहुत बड़ा है, पर तुम्हारा मतलब इससे बन जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा प्रोडक्ट हो गया। अब एक काम करते हैं, अब हमने चार इंपॉर्टेंट रिएजेंट्स पढ़े हैं, इन चारों को ना एक साथ देखते हैं कि कहां पे कौन सा रिएजेंट काम करेगा, ठीक है। ये मैं साइड हो जा रहा हूं, एक बार खुद से इसको ट्राई करो, ठीक है, एक बार खुद से इसको ट्राई करो कि कौन किसको देगा रिजल्ट, ठीक है। पहला टॉलन, पहले एक बार सारे टॉलन के कर लेते हैं। टॉलन आपका aldehyde देता है, aldehyde देता है, एरोमेटिक aldehyde में भी आता है, पर ketone में नहीं आता, ketone में नहीं आता, ketone में नहीं देता। फेलिंग aldehyde देता है, aldehyde देता है, एरोमेटिक aldehyde नहीं देता, ketone तो ये बिल्कुल भी नहीं देता। हैलोफॉर्म कीटोमिथाइल ग्रुप नहीं है, कीटोमिथाइल ग्रुप इसके अंदर कीटोमिथाइल ग्रुप दिख रहा है तो ये देगा, इसके अंदर नहीं आएगा, इसके अंदर भी कीटोमिथाइल ग्रुप दिख रहा है तो ये दे देगा, इसके अंदर कीटोमिथाइल ग्रुप दिख रहा है तो ये दे देगा, और ये इसके अंदर नहीं है तो ये नहीं देगा, ठीक है। ये हो गया हमारे पास, ठीक है। और कौन सा बचा है, और हमारे पास आखिरी बचा बाइसल्फाइट। बाइसल्फाइट अगर आपको याद हो, aldehyde सारे देते हैं तो aldehyde देगा, aldehyde देगा, aldehyde देगा। ketone में कंडीशन थी, ketone में कंडीशन याद है, दोनों तरफ एक कीटोमिथाइल होगा या तो साइक्लिक होगा, ठीक है। तो कीटोमिथाइल है, यस, तो दूसरी तरफ ध्यान रखना फिनाइल नहीं होना चाहिए, तो ये भी आपको दे देगा। अच्छा कीटोमिथाइल है, ठीक है, दूसरी तरफ फिनाइल आ गया तो ये नहीं आपको दे पाएगा, तो ये नहीं होगा। और ये क्या है, साइक्लिक, साइक्लिक है तो ये मुझे लगता है ये रिएक्शन दे देगा। तो ये अगर आपने क्वेश्चन खुद से कर लिया, मतलब आपको कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो गया कि टॉलन, फेलिंग और ये मतलब जितने रिएजेंट्स है कब कहां पे कौन सा वर्क कर रहा है, ठीक है। चलो फिर अब आते हैं एल्डोल रिएक्शन पे।
ये रिएक्शंस होते हैं ड्यू टू एसिडिक नेचर। आपके aldehyde ketones एसिडिक भी होते हैं तो उसकी वजह से होती हैं। कहां पे एल्डोल होगा? पहली बात, अगर आपके पास अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, जैसे ये मेरा aldehyde है, ठीक है, aldehyde का ये कार्बन जो पहला कार्बन होता है इसको बोलते हैं अल्फा कार्बन। अगर उसके साथ हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं तो ये वहां रिएक्शन आपको मिलेगा। पहली बात। रिएजेंट क्या है, आपको लेना है डाइल्यूट अल्कली। अब ये डाइ NaOH dilute लिखा हो सकता है या नहीं भी लिखा हो तो भी मान लेना। KOH हो गया, बेरियम हाइड्रोक्साइड हो गया, सोडियम कार्बोनेट हो गया, इनमें से कुछ भी है, ये आपके सारे के सारे रिएजेंट्स है एल्डोल के, ठीक है। करता कैसा है, अब ये बहुत सारे तरह का होता है, सेल्फ हो सकता है, क्रॉस हो सकता है, तो एक एक करके मैं सारे बता देता हूँ। अगर एक समझ गए तो सब समझ आ जाएंगे। तो सेल्फ को अच्छे से समझ लो, बाकी तुम खुद से बना पाओगे। कैसे वो करना है, सबसे पहले तुम्हारे सेल्फ मतलब एक ही aldehyde है उसी के अंदर रिएक्शन करना है। तो सबसे पहले क्या करो, अल्फा हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन को ये पिक करेगा। यहां पे मैं तुम्हें मैकेनिज्म से ही करवाऊंगा पूरा, ठीक है। ये आ गया आपके पास सी एच टू माइनस, ये आ गया C double bond O H, ये इसका रियल मैकेनिज्म है, यहाँ पे हवाबाजी नहीं कर रहा। तो ये आ गया C H three C double bond O H, ये तो हमारे पास प्रेजेंट ही है। अब ये क्या करेगा, ये आपके कार्बोनिल कार्बन के ऊपर अटैक करेगा और इसको खोल देगा, ठीक है। तो ये आपको प्रोडक्ट कुछ ऐसा दिखेगा, ये देखना भैया, यहाँ पे इसको वन बोल देता हूँ, इसको टू बोल देता हूँ, इसको थ्री बोल देता हूँ, इसको फोर बोल देता हूँ। तो वन पे C double bond O H, ये मेरा वन, सेकंड मेरा सी एच टू, थर्ड मेरा सी ओ माइनस हो जाएगा, ये थर्ड है, इसके साथ एक एच लगा हुआ है, और ये मेरा सी एच थ्री फोर्थ, ठीक है। नंबरिंग कर लोगे तो ये इजी रहेगा। उसके बाद क्या है आपका, क्योंकि पानी प्रेजेंट है हर टाइम पे, ठीक है, तो पानी की प्रेजेंस में ये OH बन जाएगा, तो ये आ जाएगा C double bond O H, ये आ गया सी एच टू, ये आ गया सी ओ एच और ये आ गया सी एच थ्री। यहां तक जो रिएक्शन हुआ, ये जो रिएक्शन हुआ इसको बोलते हैं एल्डोल रिएक्शन। यहां तक आपका एल्डोल रिएक्शन था, ठीक है। अगर आपका साथ में हीट मेंशन हो, कि आपका OH के साथ उसने हीट भी मेंशन की होती, हीट करने पे ना एक स्टेप और बढ़ जाता है, उसमें हो जाती है डिहाइड्रेशन। तो यहां पे इसको ऐसे देखो, ये H है, तो ये क्या होता है, ये आपका पानी यहां से निकल जाता है और बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो उस केस में जो प्रोडक्ट मिलेगा वो तुम्हें ये मिलेगा, ठीक है। This is the product that you are going to get. इसको बोलेंगे एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। तो ये आपका कंडेंसेशन रिएक्शन होगा, इसीलिए दो रिएक्शन दिखते हैं, एल्डोल रिएक्शन दिखता है, एक एल्डोल कंडेंसेशन दिखता है। तुम्हें ध्यान इसका रखना है कि रिएक्शन जो हो रहा है उसमें हीट दे रखी है कि नहीं दे रखी।
अगर हीट दे रखी है तो हम लोग ये प्रोडक्ट बनाते हैं, अगर हीट नहीं दे रखी होती तो उस केस में अपन अल्कोहल वाला एल्डोल प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ये हो गया आपका सेल्फ एल्डोल। सेल्फ क्यों बोला? क्योंकि आपके पास एक ही aldehyde या ketone था, ठीक है, दोनों ही दे सकते हैं, aldehyde भी दे सकते हैं, ketone भी दे सकते हैं। तो ये आपका प्रोडक्ट हो गया, ठीक है। I hope this is clear. चलो एक क्वेश्चन मैं ketone में करा देता हूं। ये मान लो ketone का क्वेश्चन है, ठीक है। क्या हो जाएगा, सबसे पहले अल्फा हाइड्रोजन है तो ये अल्फा हाइड्रोजन को पिक करेगा, ठीक है। ये खुद से ट्राई करो आप लोग, जितना खुद से कर पाओगे उतना जल्दी ये क्वेश्चन बनेंगे। फिर क्या करेगा, फिर ये खुद के ऊपर अटैक करेगा। खुद के ऊपर अटैक कैसे करेगा, इसने इसके ऊपर अटैक करा, ये बाहर निकल गया, तो कुछ आपको ऐसा दिखेगा, देखना भाई, ठीक है। ये बॉन्ड बना, ये आ गया आपके पास, और यहाँ पे आपका O minus था, साथ में मैंने पानी ऐड कर दिया तो O minus का OH बन गया। और मान लो अगर आप इसको हीट करते हो तो यहां से क्या होएगा, एक चीज वैसे ट्रिक बता देता हूं, हमेशा अल्फा बीटा डबल बॉन्ड बनाना होता है। तो आपका ये अल्फा कार्बन है कार्बोनिल का, ये बीटा है, तो डबल बॉन्ड इसी के बीच में आएगा और पानी यहीं से निकलेगा। तो आंसर क्या बन जाएगा, आंसर आपका ये आ जाएगा। देखो जरा, ये आ गया और यहां से आपका ये प्रोडक्ट बन गया। ये एल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट है, ये आपका एल्डोल का प्रोडक्ट है। तो इतना टाइम लगता नहीं है, फर्स्ट टाइम पढ़ने में टाइम थोड़ा लगता है, अदरवाइज it is easy, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन हो गए, यही क्वेश्चन आपका पीवाईक्यू में आया हुआ है, ये दिखाऊंगा आपको लास्ट में पीवाईक्यू, ठीक है। चलो अब बात करते हैं क्रॉस एल्डोल की या मिक्स एल्डोल की। क्रॉस या मिक्स का मतलब है कि एक से ज्यादा आपके पास aldehydes होंगे। अगेन स्टेप वन ये याद रखना है, क्रॉस और मिक्स में क्या होता है, वो जब आपके पास इस तरह से वैरायटी दे देता है ना, तो देखो क्या सर सेल्फ नहीं हो सकता? हो सकता है। इसका भी एक सेल्फ बनेगा, इससे भी एक सेल्फ प्रोडक्ट आएगा, इसका भी एक सेल्फ प्रोडक्ट आएगा। There is that possibility, हम मैं मना नहीं कर रहा हूं। लेकिन जब वो जनरली दो अलग अलग aldehydes देता है तो आपको वो चाहता है, उसकी टेंडेंसी है कि आप मिक्स वाला बनाओ, एक से दूसरे को रिएक्ट करवाओ। तो वो कैसे करेंगे भाई, इसमें से ढूंढो जरा किसके पास आपका अल्फा है। दोनों के पास अल्फा है? नहीं, इसके पास अल्फा है। तो अगर इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है तो सबसे पहले OH क्या करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा, तो आपको क्या दे देगा, आपको ये प्रोडक्ट मिलेगा CH2 two minus C double bond O H. अब ये क्या करेगा, ये उसके ऊपर क्रॉस पे अटैक करेगा, ये इसके ऊपर अटैक करेगा। कैसे अटैक करेगा, इस बंदे ने अटैक करा इस कार्बन पे, इसको खोल दिया तो क्या आ जाएगा, देखो भाई इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, यहां से वन टू थ्री, तो वन आ गया सी ओ एच, ये आ गया मेरा वन, टू पे मेरा सी एच टू और थ्री पे मेरा सी, साथ में वाटर ऐड कर दिया तो ये मेरा प्रोडक्ट बन गया थ्री पे, ठीक है। वाटर साथ में मैंने ऐड कर दिया, ये एल्डोल का प्रोडक्ट। लेकिन वो मेरे से क्या चाहेगा, एल्डोल कंडेंसेशन। अगर हीट दी होती तो, हीट दे होती तो यहाँ पे मैं हीट में क्या कर दूंगा, हीट देने पे बस ये अल्फा पोजीशन है, ये मेरी अल्फा पोजीशन, ये मेरी बीटा पोजीशन, अल्फा का एक हाइड्रोजन हटाओ और ये OH हटाओ तो डबल बॉन्ड लगा दो, बस आंसर आ जाएगा। ये आ गया C इधर आ गया डबल, इधर सी एच डबल बॉन्ड, एक सेकंड को जरा क्या कर रहा हूं मैं, हाँ ये आ गया भैया सी एच और यहाँ आ गया double bond C H two, ये आपका प्रोडक्ट बन गया। अगर वो बनाता है कंडेंसेशन, वही वाली बात है, हीट दे रखी होगी तो ये प्रोडक्ट बनाएंगे, नहीं दे रखी होगी तो यहां तक चल जाएगा, ठीक है। I hope this is clear. अब क्या सर इसके सेल्फ नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेंगे सेल्फ, मैं मना नहीं कर रहा हूं, बट दिमाग में एक चीज रखना, सेल्फ वाले प्रोडक्ट्स वो जनरली ऐसे क्वेश्चंस में पूछता नहीं है, ठीक है। अगर मिक्सचर होते हैं तो जनरली उसकी टेंडेंसी है कि आपसे क्या मांगे, क्रॉस मांगे। अगर वो पूछ लेता टोटल प्रोडक्ट्स, तो टोटल में फिर क्या है, फिर एक इसका सेल्फ बनेगा, एक इसका सेल्फ बनेगा, एक इनका आपस में क्रॉस बनेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन ये आ जाएगा कि सर अगर दोनों में अल्फा हाइड्रोजन होते तो फिर दो क्रॉस प्रोडक्ट बन जाते, तो that is the type of question that they ask, ठीक है। अगला करते हैं। अब है इसमें आपके पास एक aldehyde है, एक ketone है। अगर एक aldehyde और एक ketone है, उस केस में इंपॉर्टेंट ये है कि आपका ketone जो होता है उसका अल्फा हाइड्रोजन आपको हटाना है। ये आपका aldehyde है, this is your aldehyde, this is your ketone. तो ध्यान रखना है जो रिएक्शन होगा वो ketone से स्टार्ट होगा। तो मैं काम करता हूं ketone से स्टार्ट कर देता हूं, क्यों, इसका आंसर अभी एक मिनट में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मेरे को क्या देगा, सी एच टू माइनस, ये आ गया C double bond O C H three. ये क्या करेगा, ये अटैक करेगा मेरे aldehyde के ऊपर, ठीक है, ये अटैक करेगा aldehyde के ऊपर। तो यहां से आपका ये जो अटैक हुआ, ठीक है, ये अटैक जो होगा वो आपको ये प्रोडक्ट देगा, that is C H three C, साथ में वाटर ऐड कर देते हैं ओ एच, और ये आ गया सी एच टू, ये आ गया C double bond O C H three. अगर किसी को इसमें दिक्कत आती है नंबरिंग कर लो, one two three four five, one two three four five, ठीक है। आपका जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है ना वो यही होता है, अटैक, इंटरमोलिकुलर अटैक, ठीक है, ये आपका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। तो आप ये देखोगे कि जो aldehydes और ketones में ज्यादा रिएक्टिव कौन से होते हैं, aldehydes होते हैं। तो aldehydes पे अटैक करना आसान होता है, इस वजह से ketone aldehyde पे अटैक कर सकता है, aldehyde को ketone पे करने में मौत आएगी। तो जब भी कभी aldehyde और ketone हमारे पास प्रेजेंस है, बस इतना दिमाग में रखना कि ketone का अल्फा हाइड्रोजन रिमूव करना, बस ये ट्रिक याद रखो। अगर कभी ये है ketone से अल्फा हाइड्रोजन हटाओ, बस इतना याद रखोगे, आगे तो मैकेनिज्म तुम्हें पता ही है, वो तुम निकाल लोगे। और किसी को अगर इसमें करना है तो ये आपका अल्फा, ये आपका बीटा, यहां से आप रिमूव कर दोगे हीट करने पे, ठीक है। हीट अगर दे रखी है तो C H three C H double bond C H two C H two नहीं होएगा, यहाँ पे सी एच हो जाएगा, और यहां से C double bond O C H three. लो ये प्रोडक्ट भी बना दिया मैंने, ठीक है।
I hope this is clear. ये मैं मैकेनिज्म से क्यों बोलता हूं, क्योंकि इसके अब आपको वैसे तो एक दो शॉर्ट ट्रिक्स भी हैं, पर वो ना कॉम्प्लिकेट कर देती है चीजों को, तो इससे ज्यादा बेटर है एक ही मैकेनिज्म हर जगह चल रहा है। मैंने तीन चार पांच केसेस बताए, सब जगह वही सेम चिप-, चिपक जाएंगे। अब ऐसे तुम पांच केसेस के पांच ट्रिकें याद करोगे, उससे अच्छा ये कर लो, ठीक है। I hope this is clear. चलो तो ये सब चीजें यहाँ पे लिखी है। When aldehyde and ketones are present, ketone will form the carbanion and attacks on aldehyde. क्यों? क्योंकि it is easier to attack aldehyde, ठीक है। चलो अगला केस पकड़ते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल। अगर इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल, एक मॉलिक्यूल के अंदर ही आपको एल्डोल करना है, तो कैसे करोगे? अब अलग-अलग पॉसिबिलिटीज है, देखो बड़ी सीधी सी बात है, देयर आर मल्टीपल पॉसिबिलिटीज। मैं एक पॉसिबिलिटी डिस्कस कर देता हूं, बाकी आप खुद से करोगे, ठीक है। एक क्या है, आपको अल्फा हाइड्रोजन देखना है, इसके पास भी है, इसके पास भी है, तो एक यहां से अल्फा हाइड्रोजन पकड़ते हैं, ठीक है, एक सेकंड, हाँ यहां से आपने अल्फा हाइड्रोजन पकड़ा तो ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है, ये आपका अल्फा हाइड्रोजन यहां से रिमूव हुआ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, तो मुझे लगता है यहां पे मुझे ऐसा कुछ दिखेगा, देखना भाई, एक मैं कर रहा हूं, बाकी केस आपको खुद बनाने हैं, ठीक है। ये आपको सी एच टू माइनस ये दिखेगा। अब ये क्या करेगा, अब मॉलिक्यूल के अंदर ही दिख रहा है मुझे, तो ये उसी के ऊपर अटैक कर देगा, तो यहां से अटैक हो जाएगा इसके ऊपर, देखो भाई इसके ऊपर अटैक हो जाएगा। नंबरिंग कर लेते हैं, one two three four five six seven, तो सेवन मेंबर रिंग बनेगी, तो सेवन मेंबर रिंग बना देते हैं, ठीक है। सेवन मेंबर रिंग मैंने बना दी, one two three four five six seven. One पे कुछ नहीं, टू पे डबल बॉन्ड हो, ठीक है, थ्री फोर फाइव सिक्स कुछ नहीं, सेवन पे आपका ओ, मतलब ये ओ नेगेटिव बनता है तो ओ एच बन जाएगा, ये बन गया, ये हो गया आपका एल्डोल प्रोडक्ट। और किसी को बनाना है एल्डोल, अ, वो हीट वाला, तो ये आपका अल्फा है, ये आपका बीटा है, इनके बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, तो उस केस में प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, उस केस में प्रोडक्ट आपका ये बन जाएगा। लो भाई, तो ये हो गया। अच्छा एक ये ऑप्शन था, और ऑप्शन बताओ सर। और ऑप्शन ये था कि तुम इसका हटाओ, इसको नेगेटिव करके इसका अटैक इसके ऊपर करो, ठीक है। एक ऑप्शन ये था, यहां पे आपकी फाइव मेंबर रिंग बनेगी, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। एक ये ऑप्शन भी था। और अच्छा और ऑप्शन, हाँ भाई, इसका नेगेटिव हटा के तुम इसका अटैक इसके ऊपर करो, तो इस केस में भी आपके पास एक अलग तरह की फाइव मेंबर रिंग बनेगी। तो अब आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस है, ठीक है। पॉइंट ये है कि अगर क्वेश्चन ऐसा आता है तो जनरली वो हमसे पूछता है मेजर प्रोडक्ट, कि फाइंड द मेजर प्रोडक्ट। ऐसे तो ऑप्शंस ही बहुत हैं, ठीक है, बहुत सारे आप बना लोगे। कई बार, अ, जेई में जब क्वेश्चंस आते हैं उस केस में तो मल्टीपल सारे बनाने को पूछता है, पर neet में जब क्वेश्चंस आता है तो उस केस में वो मेजर प्रोडक्ट पूछता है। और मेजर कैसे बता पाओगे आप? आप सीधा सीधा बोलोगे भाई बात ऐसी है, सबसे ज्यादा स्टेबल होती है सिक्स मेंबर्ड, फिर फाइव मेंबर्ड, फिर सेवन मेंबर्ड, फिर फोर मेंबर, फिर थ्री मेंबर। तो आप देख लो आपकी रिंग कहां पे बैठी हुई है, तो जो सबसे ज्यादा स्टेबल होएगी दैट इज द ऑप्शन. या तो टोटल प्रोडक्ट्स पूछ लेगा या मोस्ट स्टेबल पूछ लेगा, इससे स्टेबिलिटी ऑर्डर से आप उसको बता सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया जी aldehyde आपका, that is all about aldol reactions. अब बात करते हैं कैनिजारो रिएक्शंस की।
अगर हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन है तो आप रिएक्शन करते हो एल्डोल, पर अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, aldehydes having no alpha hydrogens, तो यहाँ पे आपका एल्डोल रिएक्शन तो होएगा नहीं, एल्डोल रिएक्शन की पॉसिबिलिटी नहीं है। और अगर एल्डोल रिएक्शन की पॉसिबिलिटी नहीं है तो वहाँ पे होता है आपका कैनिजारो रिएक्शन। कैसे, कहाँ, जैसे एग्जांपल के लिए फॉर्मेल्डिहाइड कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, बेंजल्डिहाइड कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, फरफर aldehyde कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इनमें आप कैनिजारो रिएक्शंस करते हो, ठीक है। यहाँ पे आप कैनिजारो रिएक्शन कर सकते हो। कैसे करना है कैनिजारो रिएक्शन, पहले तो रिएजेंट देख लो। अब की बारी आपको कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली चाहिए और साथ में हीट चाहिए होती है। अब हीट चाहिए, कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली चाहिए। रिएक्शन में तो मैं डायरेक्ट बता देता हूं कैसे। एक तरह का ना डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, ये डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है। होता क्या है इसके अंदर आपका यही, ये आपका क्या है aldehyde. aldehyde को एक बार ऑक्सीडाइज करोगे और एक बार रिड्यूस करोगे। ऑक्सीडाइज करते हो तो आपका एसिड बनता है, आपको एसिड का सॉल्ट बनाना है, ठीक है, ये सॉल्ट बना दिया और एक बार इसका अल्कोहल बना दो, that is alcohol क्या बनेगा इसका, इसका अल्कोहल ये बनेगा। तो एक बार आपने अल्कोहल बना दिया और एक बार आपने इसका एसिड सॉल्ट बना दिया, कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट, बस that's it. अगर इसके साथ Na लिखा होता तो यहाँ पे Na लिख देते, तो ये आपका प्रोडक्ट है। तो एक बार ऑक्सीडाइज करके सॉल्ट बना दो, एक बार रिड्यूस करके अल्कोहल बना दो, that is the product, ठीक है। इसको बोलते हैं सेल्फ कैनिजारो। अगर एक ही बंदा है, बेंजल्डिहाइड है, तो कैसे बनाएँगे, अभी आप खुद से ट्राई करना, क्या बन जाएगा इसमें, इसमें एक बार इसका एसिड सॉल्ट बना लेते हैं तो ये आपका सॉल्ट बन गया, और एक बार साथ में क्या बन जाएगा, साथ में बन जाएगा इसका अल्कोहल। तो बस ये तो डायरेक्ट प्रोडक्ट बता दिया मैंने, इससे आप डायरेक्टली निकाल सकते हो, ठीक है। ये आपका कैनिजारो रिएक्शन होता है। मैकेनिज्म जिनको देखना है, this is the mechanism, एक बार बता देता हूं। OH का अटैक पहले आपका सीधा कार्बन पे होगा तो वो आपको ये एजेंट देगा। इसका क्या होएगा, ये वापस आएगा, जब ये वापस आता है तो ये होता है intramolecular, intermolecular hydride attack. This is the rate determining step. ये हाइड्राइड जाके इसके ऊपर अटैक करेगा और ये क्या कर देगा, ऊपर चला जाएगा। तो इधर से तो आपका क्या बन गया, एसिड बन गया, और इधर से आपका अल्कोहल वाली साइड बन जाएगी। पानी में जाओगे, एसिड H plus donate करता है तो सॉल्ट में चला जाता है, और अल्कोहल यहाँ से H plus लेगा और पूरा अल्कोहल जनरेट कर देगा, ठीक है। ये आपका मैकेनिज्म है। मेन चीज ये है कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप आपका हाइड्राइड अटैक होता है, ठीक है। तो ये सब चीजें लिखी है। Transfer of hydride is rate determining step favoured by concentrated alkali and high temperature, ठीक है। चलो अब आते हैं अगला टाइप का इंट्रामोलिकुलर। अगर हमारे पास इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो हो जाए, कुछ नहीं यार, कुछ नहीं, एक तरफ से एसिड बना दो, एक तरफ से अल्कोहल बना दो। क्या करना है यहाँ पे, ये आपका एक, इसको मान लो मैंने अल्कोहल बना देता हूं, तो चलो एसिड बना देते हैं, तो ये आ जाएगा भैया आपका सी ओ ओ माइनस, इधर क्या आ जाएगा, इधर आपका अल्कोहल बन जाएगा, लो, ठीक है। सेम चीज यहाँ पे क्या करेंगे इसके, ये मेरा एक तरफ मैं इसको सॉल्ट बना देता हूं, एक तरफ से मैं इसका अल्कोहल बना देता हूं, बस that's it, product आ गया। प्रोडक्ट तो बहुत आसान है कैनिजारो के लाने, कैनिजारो का ये तो गेम है, प्रोडक्ट आसान है इसके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है क्रॉस या मिक्स कैनिजारो। अगर मल्टीपल आए, अलग अलग आ जाए, अभी तक तो आसान थी यार, अलग अलग आ जाएंगे ना, ध्यान रखना है एसिड सॉल्ट, सॉल्ट उसका बनता है जिसकी रिएक्टिविटी ज्यादा है, बस ये दिमाग में रखना, सॉल्ट उसका जिसकी रिएक्टिविटी ज्यादा है, जिसकी ऐसे लिख देता हूं, नार ज्यादा तो सॉल्ट बनेगा, बस इससे काम हो जाएगा। इनमें से ज्यादा रिएक्टिव कौन था, ये रिएक्टिव था, इसका सॉल्ट बन जाएगा, इसका सॉल्ट बना दो और दूसरे का फिर अल्कोहल बन जाएगा, दूसरा क्या है, दूसरे का अल्कोहल बन जाएगा। बस ये गोल्डन प्रिंसिपल है, जिसका नार ज्यादा होएगा उसका सॉल्ट बनेगा, आपने सारे क्वेश्चन सेट हो गए। और जनरली आपके पास फॉर्मेल्डिहाइड तो होता ही है, वो तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, तो उसका हमेशा सॉल्ट बनाना होता है। वही चीज लिखी है, in a cross Cannizzaro type reaction, अगर फॉर्मेल्डिहाइड प्रेजेंट है तो वो हमेशा सॉल्ट में जाएगा, दूसरा बंदा हमेशा रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गए आपके रिएक्शंस कैनिजारो के। अच्छा एक इंपॉर्टेंट चीज, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर ना, ये कंपाउंड के अंदर देखोगे इसके पास एक आपका हाइड्रोजन है, तो कहता है आप OH इन डाइल्यूट करोगे, तो अगर आप OH इन डाइल्यूट मतलब डाइल्यूट मीडियम में दोगे तो आपका एल्डोल रिएक्शन हो जाना चाहिए इस केस में, तो इस केस में तो एल्डोल रिएक्शन हो जाना चाहिए, यस। लेकिन जब आप एल्डोल करने जाते हो तो स्टेप वन क्या होता है, स्टेप वन अगर मुझे याद है एल्डोल का, तो ये क्या करता है, ये इस हाइड्रोजन को उठाता है, याद है, तो क्या बनता है, कुछ आपका प्रोडक्ट ऐसा बनता है, देखना भाई, कुछ प्रोडक्ट आपका ऐसा बनता है, ये नेगेटिव, ये सीओ। अब ये जो है ना, ये पहले बनेगा, इसके बाद फिर आगे अटैक होता था। यार ये बंदा बहुत अनस्टेबल है, क्यों? क्योंकि इसको इधर से भी प्लस आई मिल रहा है, इसको इधर से भी प्लस आई मिल रहा है, तो ये क्या है, ये बहुत अनस्टेबल है, जिसकी वजह से हम बोलते हैं इसका aldol is very very slow. तो हम उसको उसका एल्डोल मानते ही नहीं है कि एल्डोल रिएक्शन नहीं होगा, इवन दो इसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, अल्फा हाइड्रोजन है, फिर भी इसमें हम लोग एल्डोल नहीं मानते। इसका आपको याद रखना होगा कि इसके अंदर सिर्फ कैनिजारो करना है, मतलब आपको क्या करना है, इधर एक आपका अल्कोहल बन जाएगा, एक आपका इधर एसिड बन जाएगा, ठीक है, एक आपको क्या बना दिया, एसिड बना दिया। तो इसका कैनिजारो मानना होगा, इसका आपको मतलब एल्डोल नहीं मानना, ठीक है, जबकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है। क्यों? क्योंकि अनस्टेबल इसका इंटरमीडिएट बनता है। एक एग्जाम्पल है जो तुम्हें याद रखना, जो तुमसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया जी आपके एल्डोल। अच्छा एक ये रह गया इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, इनको और देख लेते हैं कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस क्या है हमारे पास।
बेंजेल्डिहाइड आपके पास है, I think ये माइनस एम ग्रुप है, this is the minus M group, और माइनस एम ग्रुप कैसा होता है, वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो ये कैसा करेगा, ये आपका मेटा पोजीशन पे क्या करेगा, मेटा पोजीशन पे अटैक करवाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको कौन सा इलेक्ट्रोफाइल मिलता है, ये तो हमने लास्ट क्लास में भी करा था, ये सर आपका NO2 plus electrophile है। ये कौन सा इलेक्ट्रोफाइल देता है, ये आपका Br plus electrophile देता है। तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा, पहले केस में मुझे लगता है प्रोडक्ट मेरा ये आ जाएगा, यस और नो, ठीक है। और इस केस में प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, इस केस में प्रोडक्ट मेरा ये आ जाएगा। तो ये रिएक्शंस तो भर भर के करे हुए हैं, इनमें तो फिर से क्या बोलना, बस माइनस एम है, रिएक्टिविटी कम होती है क्योंकि डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो it is a deactivator और डीएक्टिवेटर एंड मेटा डायरेक्टर, बस इतना सा हो गया, ठीक है। चलो सर that's it. हाँ, बहुत मुश्किल से aldehyde ketones हमने खत्म करा है, कुछ पीवाईक्यूज कर लेते हैं और फिर इसको दी एंड करते हैं। गला मेरा वैसे ही बैठ चुका है। आ, पहला है साइनोहाइड्रिन किसमें बनता है, तो I think इसमें एचसीएन में बनता है, तो ये ऑप्शन ये बैठ गया। एसिटल किसमें बनता है, या एसिटल, एसिटल बनता है जी थोड़ा अल्कोहल के साथ, तो अल्कोहल, ठीक है। अगला ये कौन सा वाला है, ए का बैठ रहा है एस, ए का एस, ए का एस, अच्छा एक ही ऑप्शन था, अरे इतना करने की जरूरत नहीं है, एक ही ऑप्शन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे करने की जरूरत नहीं है, मैच कर लेना वैसे, ठीक है। Next is this reaction between benzaldehyde, ये है मेरा बेंजेल्डिहाइड, सॉरी हाँ बेंजेल्डिहाइड एंड एसिटोफिनॉन, एसिटोफिनॉन है आपका ये, this is acetophenone. कहता है अगर इनके बीच में रिएक्शन होएगा डाइल्यूट NaOH की प्रेजेंस में, इनको आपने रिएक्ट करना है, NaOH लिया आपने डाइल्यूट, डाइल्यूट है तो एल्डोल होगा, ठीक है। Is known as Cannizzaro तो नहीं, कैनिजारो तो नहीं, एल्डोल होगा, लेकिन दो अलग अलग टाइप के हैं तो उसको क्या बोलेंगे, क्रॉस एल्डोल बोलेंगे। तो ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, इसको करते हैं। क्या बोल रहा है, आइडेंटिफाई कंपाउंड है, तो ये देख लो सारे क्वेश्चन रिसेंट है, देख लो जरा, 22 का क्वेश्चन है ये, ठीक है। Questions are very very recent, NEET के सवाल हैं, रिसेंट हैं, तो देख रहे हो कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। ये देखो, ये तो बहुत ही बिल्कुल ही निकम्मा कहता है एक्स बताओ क्या है। भाई ये आपको दिया हो ना दिया हो, ये टू इक्विवेलेंट अज्यूम करना होता है। तो एक्स क्या हो जाएगा, दो हाइड्रोजन की जगह पे आपको क्या करना है, आपको दो क्लोरीन लाने हैं, ये आपका एक्स हो जाएगा। इसका तो पूरा आगे तक करा था, तो C H C L two ये आपका आंसर है। लो 20 का सवाल भी उड़ा दिया। अगला करते हैं, इसमें क्या बोल रहा है देखो जरा, इसमें आपको बोल रहा है <clears throat> identify compound in the following reaction. ये I think वो याद है लिंडलर्स कैटलिस्ट, रोजनमुंड रिडक्शन है, ये रोजनमुंड रिडक्शन करी है हम लोगों ने, ठीक है। तो ये कैसे बनता है, ये आपका यहाँ पे होता है C O C L, benzoyl chloride, option this, D option is the correct answer. और देखते हैं जरा, और इसको देख लो एक, ठीक है। कोई क्वेश्चन करा तो था, ये किया नहीं था जो मैंने सेकंड एग्जांपल लिया था, which of the following is the product when cyclohexanone, ये साइक्लोहेक्सानॉन है, ठीक है, साइक्लोहेक्सानॉन को कहता है अंडरगोज एल्डोल कंडेंसेशन और हीट भी करा, फॉलोड बाय हीटिंग, तो OH आपको देना है डाइल्यूट और हीट भी करना है। ये रिएक्शन अभी अभी क्लास में करा था, याद आ रहा है? क्या प्रोडक्ट था बनाया, ये बनाया था हम लोगों ने, ऑप्शन सी। कहाँ करा है ये मैं दिखा अभी देता हूँ, अगर जस्ट इन केस तुम्हें जानना है तो। आ, एल्डोल कहाँ गया हमारा, एल्डोल का केस वन में किया था ना, ये देखो जरा सेल्फ एल्डोल, ये वाला, ये देखो वो प्रोडक्ट बनना है ना सी वाला, तो that is the correct answer. तो चलो फिर with this we have come to the end of the discussion and this is all about your aldehyde and ketones. Chapter के अंदर रिएक्शंस बहुत सारे हैं, एमओपीज भी बहुत सारे थे, केमिकल रिएक्टिविटीज बहुत सारी थी और स्पेशल रिएक्शन, नेम रिएक्शन बहुत सारे हैं। तो मैं यही बोलूँगा इस चैप्टर को इस पूरे माइंड मैप से एटलीस्ट सारी चीज़ों की ट्रिक्स आपको क्लियर हो गई, आपके कुछ क्वेश्चंस भी करवा दिए, कुछ पीवाईक्यूज भी करवा दिए, तो आपको एक ओवरव्यू मिल गया कि हाँ ऐसे करेंगे तो ये होगा, ऐसे करेंगे तो ये होगा। तो इस क्या ये सबसे पहले ही देखना है? नहीं, पहले आपको क्लास में चैप्टर पढ़ना है, चैप्टर आपने पूरा पढ़ लिया तब ये रिवीजन के लिए बेस्ट सीरीज है। रिवीजन बड़ी जबरदस्त हो जाएगी, हर एक चीज पेपर से पहले आपको याद आएगी, हाँ इससे ये करेंगे, इससे ये करेंगे, इससे ये करेंगे, ठीक है। तो ठीक है, उम्मीद करते हैं ये सीरीज आपकी हेल्प कर रही है। बाकी गला तो मेरा जा चुका है अब तक, एंड पॉल्यूशन कम हो जा भाई, बहुत हालत खराब कर दी तूने। मिलते हैं आप सब लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, that will be of carboxylic acid. तो this is your Nikhil sir signing off, bye bye.